इसका विवेचन चरक सूत्र सातवें अध्याय में आया है। उस अध्याय का नाम न वेगान धारणीयम अध्यायम ऐसा है और ऐसा ही इसका वर्णन वाग्भट सूत्रस्थान चौथे अध्याय में है। हमारे साइंस में, हमारे संहिताओं में अध्याय के नामकरण की एक स्पेशल विधि है, एक स्पेशल टेक्निक है। इस अध्याय का नाम न वेगान धारणीयम अध्यायम। ऐसे ही इस प्रकार के अध्यायों के नाम संहिता में है, जैसे आयुष कामीय अध्याय, दीर्घ जीवितीय अध्याय। तो कुछ अध्यायों के नाम किस प्रकार से बनते हैं, उस शब्द को ईय प्रत्यय लगा के वो अध्यायों के नाम बनते हैं। जैसे न वेगान धारण प्लस ईय प्रत्यय न वेगान धारणीयम, दीर्घ जीवित प्लस ईय प्रत्यय दीर्घ जीवितीय अध्याय। तो इस प्रकार से कुछ अध्यायों के नाम ईय प्रत्यय लगा के बनते हैं और कुछ अध्याय जैसे रहते हैं, जैसे महारोगाध्याय, जैसे रसविमान अध्याय, ऐसे क्लियर जिसमें ईय प्रत्यय नहीं लगता, इस प्रकार से उस अध्याय के नाम बनते हैं। तो मन में सवाल उत्पन्न होता है कि ऐसा क्यों किया, कुछ अध्यायों के नामों को ईय प्रत्यय क्यों लगाया और कुछ अध्याय के नाम केवल प्रथमा में क्यों रखा रखे। तो जिस अध्यायों के नाम को ईय प्रत्यय लगता है उसका अलग महत्व है। अगर उस विषय से, अगर उस शब्द से कोई उद्देश्य व्यक्त करना है, कोई विषय व्यक्त करना है, तो उसको ईय प्रत्यय लगाते हैं। अगर ऐसा कोई उद्देश्य नहीं है तो केवल प्रथमा में वो शब्द रख देते हैं। अभी न वेगान धारणीयम, तो न वेगान धारण के बारे में, अधारणीय वेगों के बारे में ये विवेचन कर रहे हैं, इसलिए वो यहाँ पे उद्देश्य है, इसलिए यहाँ पे ईय प्रत्यय लगाया। दीर्घ जीवितीय यानी दीर्घ जीवन ये उद्देश्य है, तो उसके बारे में विवेचन करने वाला अध्याय, इसलिए वहाँ पे उसको ईय प्रत्यय लगाया। तो इस प्रकार से अध्याय के नाम जो है वो बनते हैं। तो सबसे पहले विचार आता है कि ये वेग क्या है, न वेगान धारणीयम, वेग क्या है। वेग मीन स्पीड, वेग ये गतिवाचक शब्द है और गति जो रहती है वो वायु के सिवाय नहीं हो सकती। So this वेग is ultimately due to the vayu.
Because the Vayu has a tremendous speed, enormous speed. So ये जो वायु का चलगुण है, वो चलगुण के कारण उस भाव पदार्थ को ट्रिमेंडस स्पीड प्राप्त हो जाता है और उससे वेग की उत्पत्ति होती है। अभी जो चरक सूत्र जो सातवां अध्याय है, अगर आपके पास है चक्रपाणि टीका, तो उसका पेज नंबर उनचास है। तो उसके श्लोक नंबर तीन और चार जो है उसमें उस अधारणीय वेगों की संख्या विशद की है। वेगान धारे धारे धीमान जातान मूत्र पुरुषयोः रेतसो न वातस्य न छर्दयाः क्षपथोर्न च उद्गारस्य न जृंभया न वेगान क्षुत्पिपासयोः न बाष्पस्य न निद्राया निश्वासस्य श्रमेण च न वेगान धारयेत् धीमान जातान मूत्र पुरुषयोः। तो इस श्लोक में, श्लोक नंबर तीन और श्लोक नंबर चार में तेरह वेगों की संख्या उन्होंने विशद की है चरकाचार्य जी ने। लेकिन सबसे पहला सवाल उत्पन्न होता है कि ये वेग जो है यहाँ पे वर्णन किए हुए श्लोक नंबर तीन और चार में, वो किस आधार पे निर्धारित किए हैं, कौन कौन से भाव पदार्थों का उन्होंने वेग कहा है। So what is the basic parameter behind this संख्या निश्चिति ऑफ अधारणीय वेग। तो इस किसको अधारणीय वेग कहें, इसके बेसिकली दो नियम हैं। सबसे पहला कि जिस भाव पदार्थ को शरीर बहुत ही वेग से, बहुत से स्पीडीली से शरीर के बाहर निकालना चाहता है, ऐसे भाव पदार्थ को आचार्य ने वेग कहा है, जैसे कि पुरीष, मूत्र एक्सेट्रा। तो ये एक पैरामीटर हो गया। और दूसरा पैरामीटर, देहपूर्ति के लिए जिनका सेवन करना आवश्यक है, ऐसे भाव पदार्थों के वेग, जैसे क्षुत, पिपासा etcetera. So these are the two basic parameters on the basis of which they are actually deciding the vegas, adharniya vegas. Okay, अभी ये जो श्लोक नंबर तीन और चार है उसमें चक्रपाणि की टीका है। तो उस चक्रपाणि टीका बहुत ही इम्पोर्टेंट है। उसमें जो पहला लाइन है, पहली लाइन है चक्रपाणि की, उसमें वो क्या कहते हैं, पूर्वाध्यायाभ्याम स्वस्थ हित आहाराः प्राधान्येन उक्ताः, तस्य आहारस्य स्वस्थहितत्वम् आहारपाकज मूत्रपुरुषाणां विधारितं वेगानां बहिर्गमने सति भवति इति मूत्रादिवेग विधारणो उपदेशकं न वेगान धारणीयम इयम आह। इसका इससे पहले का जो अध्याय है उसमें स्वस्थ आहार का, हितकर आहार का वर्णन किया है, लेकिन वो आहार हितकर तभी होगा जब उस आहार का पाक होके जो निर्माण हुए मूत्र और पुरुष है वो विदाउट एनी ऑब्स्ट्रक्शन सुलभता से शरीर से बाहर निकलेंगे, तभी वो आहार हितकर होगा। यानी केवल हितकर आहार का सेवन करना यह अपेक्षित नहीं है, उसका पाक, उसका पचन अच्छे प्रकार से होके जो अंतिमतः किट्ट भाग पुरुष मूत्र निर्माण होते हैं, उन उत्पन्न वेगों का प्रवर्तन भी भली भांति होना आवश्यक है। अगर आहार का पचन अच्छा हो गया लेकिन वेग प्र, प्रवर्तन अच्छे प्रकार से नहीं हो गया, या फिर आहार का पचन अच्छा हो गया, वेग प्रवर्तन भी अच्छा हो गया, लेकिन प्रज्ञापराध के कारण अगर वो प्रवर्तित हुए या फिर उत्पन्न हुए वेग का विधारण किया, तो फिर different kinds of pathologies, pathophysiological events are now going to arise. तो ये इम्पोर्टेंट चीज उन्होंने यहाँ पे कही कि आहार का अंतिमतः परिणाम केवल पचन तक नहीं है, वो उत्पन्न वेग तक है, और उत्पन्न वेग होने के बाद वो भाव पदार्थ जिसके लिए वो वेग उत्पन्न हुआ है वो शरीर के बाहर सुलभता से जा रहा है या नहीं, यह देखना भी जरूरी है। अभी न वेगान धार्य धीमान जातान मूत्र पुरुषयो हो। अभी जातान शब्द पे भी चक्रपाणि जी ने टीका की है। देखो ऊपर से एक चौथी पांचवी लाइन है, जातानाम जातान इति जात मात्रान।
यानी क्या, जातानामिति जात मात्रम, उत्पन्न हुए, नेचुरली उत्पन्न हुए वेग, उनका विदारण नहीं करना चाहिए। न जातान मूत्र पुरुषयोः वेगान, नेचुरली जो वेग उत्पन्न हुई है मूत्र पुरुष के, उनका विदारण मत करो, ये इसका अर्थ है। यानी अर्थापत्ति से वेग का निर्माण फोर्सफुली नहीं करना है, वेग का उदीरण भी नहीं करना है। वेग कैसे होनी चाहिए? जाता नाम, they should be naturally produced, the impulse should be naturally produced, it should not be induced one. Okay, क्योंकि क्या है कि बहुत लोगों को आजकल हम देखते हैं कि ओवर the counter कुछ अनुलोमक दवाइयाँ, कायम चूर्ण हो या फिर त्रिफला चूर्ण हो या फिर कोई भी वैद्य से सलाह मशवरा न करते हुए भी ये कब्ज के लिए, कॉन्स्टिपेशन के लिए ऐसी दवाई लेने की आदत रहती है और वो लॉन्ग स्टैंडिंग वो दवाई रुग्ण ले रहता है, लेते रहता है। ये जाता नाम वेग नहीं है, ये वेग इंड्यूस कर रहे हैं, तो उसका भी शरीर पे दुष्परिणाम लॉन्ग स्टैंडिंग में दिखने वाला है। तो ये इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जातानाम वेगानाम मूत्र पुरुषयोः वेगानाम न धारयेत। अभी वेग की डेफिनेशन भी की है चक्रपाणि जी ने। तो वेग यानी उन्मुखत्वम, जो बाहर शरीर के बाहर आने के लिए जो उत्सुक हुए हैं ऐसे भाव पदार्थ, ऐसे उनको वेग कहा है। मूत्र पुरुषयो हो, अभी देखो मूत्र पुरुषयो हो द्विवचन है क्योंकि दोनों का उल्लेख है, मूत्र और पुरुष का। तो ये मूत्र पुरुषयो हो कहते हुए उन्होंने सबसे पहले मूत्र का उल्लेख किया और उसके बाद पुरुष का उल्लेख किया। ऐसा क्यों किया? पुरुष मूत्र ये हो ऐसा क्यों नहीं कहा, मूत्र पुरुष यो हो ऐसा क्यों कहा? तो इसका भी विवेचन टीका में हमको मिलता है, चक्रपाणि टीका में। तो चक्रपाणि टीका में देखिए बीच में एक लाइन है कि मूत्र ग्रहणम आदो मूत्रस्य पुरुषाद्य अपेक्षयाः बहुवेगत्वात्। बहुवेगत्वात् मूत्र प्रवर्तन का जो वेग रहता है वो कंपैरेटिवली तुलनात्मक दृष्टया पुरुष वेग से ज्यादा रहता है।
तो इस कारण यहाँ पे मूत्र शब्द पुरुष से पहले लिया, मूत्र का वेग का उल्लेख पुरुष से पहले किया। तो ये चक्रपाणि जी ने वहां पे लॉजिक दिया है तो क्या ऐसा हो सकता है कि बहुवेगत्वात् मूत्रवेग कंपैरेटिवली ज़्यादा फोर्सफुल रहता है, ज़्यादा स्पीड वाला रहता है, इसलिए उन्होंने मूत्र वेग का वर्णन पुरुष वेग से पहले किया, मूत्र पुरुषयो हो। हम्म और मूत्र पुरुषयो, देखो ये दोनों शब्द एक साथ आए हैं, इन दोनों शब्द का समास किया है। वैसे ही इस श्लोक नंबर चार में क्षुत पिपासयो हो, ये दोनों वेग भी एक साथ वर्णन किए हैं। तो मूत्र पुरुषयो हो ये दोनों वेग की जोड़ी, क्षुत पिपासयो हो ये दोनों वेग की जोड़ी, ये दोनों जो वेग है वो एक एक साथ उनका वर्णन किया है, दूसरे अन्य कोई भी वेग एक एक साथ नहीं वर्णन किए। ये मूत्र पुरुषयो हो और क्षुत पिपासयो, इन दोनों का समास किया। ऐसा क्यों किया? तो ये जो दोनों दोनों वेग है, मूत्र पुरुष और क्षुत और पिपासा, ये दोनों वेग प्राय एक साथ उत्पन्न होते हैं, ऐसा चक्रपाणि जी का कहना है। उन्होंने कहा है कि मूत्र पुरुषयोः इति क्षुत पिपासयोः इति च समासकरणं प्रायशो अनयोः सह उत्पात दर्शनार्थम, सह उत्पात दर्शनार्थम। So they get produced naturally, mostly the kshut pipasa is going to be produced simultaneously, that's why there is a kshut pipasayoh. The mutra and purusha mostly produce simultaneously, sahutpat darshan. That's why there is a narration that these two vegas are collectively narrated, mutra purushayoh kshut pipasayoh. और एक इम्पोर्टेंट चीज है कि अगर इस श्लोक का हम अध्ययन करते हैं तो बहुत बार न न शब्द आता है। हाँ, अगर हम श्लोक की रचना देखें, न वेगान धारयेत धीमान जातान मूत्र पुरुषयोः न रेतसो न वातस्य न छर्दया न क्षवतो न जुम्बया न वेगान, तो एक ही बार अगर न कहते तो वो न शब्द सभी वेगों को एप्लीकेबल होता। फिर से फिर से न न शब्द की योजना करने का क्या तात्पर्य है, उसका क्या अभिप्राय है? हुँ? तो उसके बारे में भी चक्रपाणि जी ने कहा है, देखो कि प्रतिनिषेध्यम नकार करणम निषेध्य गौरव उपदर्शना उपदर्शनार्थम। प्रतिनिषेध जो है, निषेध जो है, उसका उपदर्शन के लिए जो निषेध जो है वो निषेध का निषेध का इम्फोसिस करने के लिए पुनः पुनः न ये शब्द उन्होंने लिखा है।
तो ये न शब्द बार बार लिखने का सबसे इम्पोर्टेंट तात्पर्य है कि हमारे मन पे, पढ़ने वाले के मन पे, शिष्य के मन पे उसका ज़्यादा एम्फसाइज हो, उसका प्रभाव ज़्यादा पड़े। एक बार लिख जाते तो कोई अर्थ में कोई बदल नहीं आता, लेकिन फिर एक बार फिर से फिर से वो शब्द आने से क्या हो रहा है, उसका एम्फसाइज हो रहा है कि इतना इम्पोर्टेंट है इसको। छर्दी न, मूत्रपुरुषयो न, शूत पिपासयो न। तो हर एक वेग का अलग अलग एम्फसाइज है, अलग अलग महत्व है। उसके उदाहरणीय वेगों का उस उस प्रकार से इम्पोर्टेंस दर्शाने के लिए, एम्फसाइज उसका दर्शाने के लिए रिपीटेडली न शब्द आया है। अभी इसमें अगर अलग दूसरी संहिताएं देखें तो थोड़े थोड़े माइनर चेंजेस आते हैं। वाग्भट जी ने कास ये नया वेग यहाँ पे इनकॉर्पोरेट किया है, और सुश्रुत संहिता में देखें तो शुक्र वेग के बजाय बजाय वहाँ पे इंद्रिय शब्द आया है। तो ऐसे थोड़े थोड़े माइनर चेंजेस हमको मिलते हैं। अभी चरक चरकाचार्य जी ने जो तेरह वेगों का वर्णन किया है, तो मन में सवाल आता है कि वेगों की संख्या केवल तेरह ही है क्या, या उससे ज़्यादा भी हो सकती है? तो ये जानने की बात है कि शास्त्र में मोस्टली जो भाव पदार्थ के बारे में जो संख्या का वर्णन आता है वो लक्षण मात्र रहता है। हम आज के ज़माने में अगर कोई अनुक्त वेग हमको कोई मिल रहा है, या हम उस वेग को हमको लग रहा है कि आज हमारे पेशेंट इस इस नए वेग का वेगावरोध करते हैं, तो उनका भी इनकॉर्पोरेशन हम इसी न वेगाधारणीयों में, अधारणीय वेगों में कर सकते हैं। तो तेरह ये जो संख्या है वो उपलक्षण मात्र है। एम सी क्यू सॉल्व करने के लिए ठीक है, चरकाचार्य जी ने कितने वेग कहे, ग्यारह कहे, बारह कहे, तेरह कहे। तेरह को महत्व नहीं है, वो किस लिए है, वो स्थूल बुद्धि के लिए है। तो ये जानने की बात है। ये तेरह के जो लक्षण दिए हैं वो आपको एक गाइडलाइन देने के लिए है, वो जानिए आप, और उसके अनुसार आज के युग में अगर आपको कोई अलग वेग आपका रोगी या आज की सोसाइटी में मनुष्य कर रहा है तो उसको इनकॉर्पोरेट कीजिए। तो वो युगानुरूप संदर्भ देने की बात है, तो वो आप ऐड कर सकते हो। तो इस संख्या में हमको नहीं फंसना है। दूसरी बड़ी बात, when we are analyzing these thirteen Vega, what we get? When we read these thirteen Vegas, What we understand? Out of these thirteen, only the six Vegas are actually having the speed, velocity, force. Is there any velocity required for Nidra, Kshudha, Kshudha, Pipasa? No. But only the six Vegas are the forceful Vegas. And what are the six Vegas? Forceful Vegas that require or that having the velocity. Out of these six Vegas, the two Vegas are related with the Udana Kshetra, that is Kshabatu and the Chardi. And the four Vegas are related with the Apana Kshetra, that is Adhovata, Purisha, Mutra and the Shukra. So the four Vegas related with the Apana Kshetra and the two Vegas related with the Udana Kshetra. These six Vegas actually are the forceful Vegas. Only these six Vegas are having that much speed so that by obstruction they can produce the Udavarta. Udavarta. Ud means up, A means from all over, and the Vart means to turn, to bounce. So that's why in the Charak Sutra nineteen Adhyay, that is Maharoga Adhyay, in shlok number three, there are the six types of Udavarta are only mentioned. So again one question arises, why in this Maharoga Adhyay, Charak Sutra nineteen Adhyay, only the six types of Udavarta, why they narrated? This Udavarta is important cause of the Marmabhighat, C V S, renal or C N S disorder. In a Trimarmiya Chikitsa Adhyay, there is a description of Udavarta at first. So this Udavarta is very important pathophysiology. And they are describing the six types of Udavarta. Why? Because there are actually the six forceful Vegas only out of these thirteen Vegas, and by the obstruction of these six forceful Vegas, there are the chances of developing the Udavarta. Okay. So, the second important thing is that from the shlok number six onwards, there are the narrations of the symptomatology arises due to the individual Veg Vidharan, Mutra Veg Vidharan, Purusha Veg Vidharan, et cetera. How to understand this individual Veg Vidharan symptomatology?
So if we observe this symptomatology, there is a common, one common pattern. What is that? There is a one controller vayu, niyantrak vayu. Second one is exchangeable entity. The vayu is exchanging something. Third one is sthana of that vayu. So on the basis of these three basic parameters, controller vayu, niyantrak vayu, the exchangeable entity and the sthana, we can narrate or we can understand or we can, what we can say, uh, understand the rationale behind the symptomatology arising due, due to this individual Vega Vidharana. For example, if we understand or if we uh, read the Mutra Vega Vidharana, so what we understand, the controller Vayu is Apana, exchangeable entity is Mutra, and the sthana is Apana Kshetra, that means Pakvashaya, Mutravaha Srotasa, et cetera. So the symptomatology is related with the Apana Vayu and the Apana Kshetra and with the Mutra. So we can relate with it. So and this principle is applicable to each and every Adharaniya Vega. Okay. So in shlok number six, there is a description of Mutra Nigraha, and the symptomatology arises due to the Mutra Nigraha. What is that? Basti me hanayohu shulam mutrakrucham shiroruja vinamo vangshan anaah satlingam mutra nigrahe. So यहाँ पे जो नियंत्रक वायु है वो अपान है, एक्सचेंजेबल एंटिटी मूत्र है, और अपान क्षेत्र और मूत्रवह संस्थान ये जो स्थान है वो डायरेक्टली अफेक्टेड है। पहला लक्षण है बस्ती शूलम। तो नेचुरली ये अपान का क्षेत्र है, ये मूत्रवह स्रोतस का स्थान है, तो बस्ती जो आशय है उस बस्ती आशय में और उसके आसमंत में, उसके सराउंडेड एरिया में वेदना होती है। नेचुरली ये लक्षण वायु के प्रतिलोमित होने के कारण, अपान वायु प्रतिलोमित होने के कारण ये उत्पन्न हुआ है। एक्चुअली रक्त और कफ के प्रसाद भाग से शरीर में ये जो आशय है वो बनते हैं, जैसे आंत्र, गुद और बस्ती। और इन आशयों के जगह पे और ये आशयों के इंटरनली पित्त का पचन होता है, जिन जिनके कारण this organ become hollow.
and due to which through these organs, hollow organs, what we call that ashaya, gati of the vayu can easily facilitate. So उसका डिस्क्रिप्शन इस प्रकार से है सुश्रुत में, उन्होंने कहा कि वायुं च अपि अनुधावती। सो बेसिकली अगर हम शरीर रचना देखें तो ये बस्ती जो ऑर्गन है, अवयव है, उसकी जो भित्ति है, उसकी जो वॉल है, वो रक्त कफ के प्रसाद भाग से बनी है और उसके बीच की जो जगह है वो वायु के गति के लिए, वायु के वहन के लिए, वो फैसिलिटेट करने के लिए वहाँ पे वो जगह उत्पन्न हुई है, वायुम च अपि अनुधावती। तो इस प्रकार से अगर मूत्र वेग का धारण करते हैं तो नेचुरली अपान प्रतिलोमित करके अगर बस्तीशूल उत्पन्न कर रहा है तो नेचुरली जो बस्ती अवयव जिस धातुओं से बना है उनकी दृष्टि होना अपेक्षित है और वहाँ पे शूल ये लक्षण निर्माण होना आवश्यक है और वो होता ही है। आयुर्वेद के अनुसार मूत्र की निर्मित पक्वाशय में होती है, लेकिन ये मूत्र और क्लेद इनका सार्वदेहिक कलेक्शन बस्ती में होता है। इसके कारण मूत्रवेग अवरोध में बस्ती शूल ये प्रथम लक्षण, सबसे पहले इस लक्षण का उल्लेख मिलता है। हमको पता है कि चरक विमान स्थान के पांचवें अध्याय में मूत्रवह स्रोतस का मूल स्थान बस्ती है। अगर हम अष्टांग संग्रह पढ़ते हैं तो अष्टांग संग्रह के निदान स्थान का जो नौवां अध्याय है उसमें श्लोक नंबर पांच जो है उसमें सर्वेषां मूत्र रोगाणाम अधिष्ठानम, बस्ती का वर्णन इस प्रकार से आया है कि वो सर्वेषां मूत्र रोगाणाम अधिष्ठानम, सभी मूत्र रोगों का अधिष्ठान है, ऐसा वर्णन किया है। और उसका मुख का नीचे है और उस बस्ती में सहस्त्र मूत्रवह नाड़ियां आके वो स्यंदन करती है और द्रव रूप से मूत्र का भरण उस बस्ती अवयव में होता है उपस्नेहन न्याय से, ऐसा वर्णन अष्टांग संग्रह में हमको मिलता है। तो इस प्रकार से बस्ती शूल ये प्रथम लक्षण मूत्र निग्रह में वर्णन किया है। अभी ये बस्ती शूल अगर पेशेंट कहता है, नेचुरली हम हिस्ट्री पूछेंगे कि मूत्रवेग विदारण की हिस्ट्री है क्या, लेकिन अगर प्रीडोमिनेंट बस्ती शूल ये लक्षण है तो उसका differential diagnosis on the basis of Ayurvedic parlance हम किस प्रकार से कर सकते हैं? तो देखो, उसके कुछ कुछ रेफरेंस हम जुटा सकते हैं। So what is the need of the hour? अगर हमको आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट करनी है तो हमारा निदान आयुर्वेदिक होना चाहिए। ऐसा नहीं कि मॉडर्न का निदान है और आयुर्वेदिक इलाज कर रहे हैं, आयुर्वेदिक उपचार कर रहे हैं, ऐसा नहीं। भले हमारा आयुर्वेदिक निदान कुछ प्रिसाइज न हो, कुछ हद तक गलत हो, लेकिन वो हमारी सोच तो आयुर्वेदिक होनी चाहिए। तो इसी हिसाब से सबसे पहले जो सिम्टमेटोलॉजी है, जो लक्षण है, रुग्ण बताता है, ज्वर कहता है, शोथ कहता है, शूल कहता है, तो हर एक लक्षण का आयुर्वेद के दृष्टि से डिफरेंशियल डायग्नोसिस करना जरूरी है, क्योंकि जब तक वो डिफरेंशियल डायग्नोसिस आयुर्वेदीय दृष्टि से नहीं होगा तब तक हम प्रिसाइज डायग्नोसिस तक नहीं पहुंच पाएंगे, और जब तक हम प्रिसाइज डायग्नोसिस तक नहीं पहुंच पाएंगे तब तक प्रिसाइज चिकित्सा भी नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए अगर हमको चिकित्सा में यशस्वी होना है, आयुर्वेदीय चिकित्सा में यशस्वी होना है, तो प्रिसाइज डायग्नोसिस करने के लिए जो सिम्टोमेटोलॉजी है उनके आयुर्वेदीय दृष्टिकोण से डिफरेंशियल डायग्नोसिस करना इम्पोर्टेंट है। तो उसके लिए ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। जैसे कि अब ये बस्तिशूल ये लक्षण है, तो बस्तिशूल लक्षण का डिफरेंशियल डायग्नोसिस किस प्रकार से होगा? तो कुछ कुछ रेफरेंसेस यहाँ पे मैं बताऊंगा चरक संहिता के। अपेक्षा ये है कि आप सुश्रुत में जाके उसका डिफरेंशियल डायग्नोसिस कहाँ कहाँ आए हैं, या फिर वाग्भट में जाके वो डिफरेंशियल डायग्नोसिस कहाँ कहाँ पे आया है, वो देखने की कोशिश कीजिए। अभी चरक सिद्धिस्थान का जो पहला अध्याय है उसमें श्लोक नंबर बयालीस जो है, तो वो बस्ती आयोग, उस बस्ती आयोग के लक्षण में बस्तिशूल ये लक्षण है। चरक सिद्धिस्थान का जो सातवां अध्याय है, श्लोक नंबर नौ, उसमें बस्ती के व्यापद के लक्षण में बस्तिशूल लक्षण है। तो हम ये पूछ सकते हैं, Panchkarma बस्ती का एडमिनिस्ट्रेशन अगर अच्छी प्रकार से नहीं हुआ है, उसका आयोग हुआ है या व्यापद है, तो उसमें बस्तिशूल ये लक्षण होता है। और एक इम्पोर्टेंट लक्षण, इम्पोर्टेंट कारण चरक सिद्धिस्थान के बारहवें अध्याय में श्लोक नंबर थर्टीन में मिलता है। अगर परिहार काल में व्यवाय किया रुग्ण ने, तो उसमें बस्तिशूल ये लक्षण मिलता है। चरक सिद्धिस्थान के नौवें अध्याय का जो छठा श्लोक है उसमें बस्ती मर्माभिघात ये लक्षण दिया है, उसमें बस्तिशूल है।
चरक चिकित्सा स्थान का तेरहवां अध्याय जो उदर चिकित्सा अध्याय है, उसमें श्लोक नंबर जो अठारह है, उदर के पूर्व रूप, उस उदर के पूर्व रूप में भी बस्तिशूल ये लक्षण मिलता है। चरक चिकित्सा स्थान का जो पांचवा अध्याय है, श्लोक नंबर सिक्स, गुल्म के लक्षणों में बस्तिशूल ये लक्षण है। अभी हमने जो देखा चरक चिकित्सा स्थान छब्बीस अध्याय श्लोक नंबर सिक्स उदावर्त, उसमें बस्तिशूल लक्षण है। चरक चिकित्सा स्थान उन्नीस श्लोक नंबर ग्यारह वातिक अतिसार, उसमें बस्तिशूल लक्षण है। चरक चिकित्सा स्थान छब्बीस श्लोक नंबर अड़तीस अश्मरी, उसमें हमको बस्तिशूल ये लक्षण मिलता है। और उसी अध्याय में श्लोक नंबर चौंतीस जो है वातज मूत्र कृच्छ, उसमें भी हमको बस्तिशूल ये लक्षण मिलता है। तो इसी प्रकार से कुछ कुछ, ये सभी पूरे हैं ऐसा मैं नहीं कहता, और भी कुछ लक्षण होंगे, कुछ कारण होंगे, तो वो भी हमको ढूंढना है। तो अगर रुग्ण बस्तिशूल ये लक्षण कहता है तो हिस्ट्री के अनुसार हमको इस प्रकार से डिफरेंशियल डायग्नोसिस हम कर सकते हैं। दूसरा लक्षण है मेहनयो शूलम। मूत्रवेग विधारण से दूसरा इंपॉर्टेंट लक्षण कौन सा उत्पन्न होगा? मेहनयोः शूलम। मेहनयोः शूलम यानी मेढ्र शूलम। तो नेचुरली ये अपान का क्षेत्र है, मूत्र का निष्क्रमण मार्ग है, तो अपान प्रतिलोमित होने से उस अवयव में भी वेदना उत्पन्न होगी, वो नेचुरल है। फिर मूत्रकृच्छम, अभी मूत्रकृच्छ ये लक्षण है। So difficulty in expulsion of the मूत्र, सकष्ट मूत्र प्रवर्तन। तो अपान उदावर्तित हुआ है तो इसके कारण ये लक्षण उत्पन्न हो सकता है। आगे उन्होंने चरकाचार्य जी ने जो लक्षण कहा है वो है शिरोरुचा शिरशूल। मूत्रवेग निग्रह में शिरशूल ये लक्षण है। अब ये भिन्न लक्षण है, इसका कारण, इसका रैशनल हम अभी नहीं बता सकते, क्योंकि ये जो लक्षण है मूत्रवेग निग्रह हुआ उसके कारण शिरशूल ये लक्षण, इसका लॉजिक हम दोष गुण रस महाभूत में नहीं बता सकते।
ये एक थोड़ा सा अलग स्पेशल लक्षण है, वो थोड़ा याद रखना है कि मूत्रवेग विधारण में शिरोरुजा है। अगर आवरण की भाषा में कहें तो अपान जिस क्षेत्र में बहता है, अपान जिस क्षेत्र से बहता है वो स्रोतस दुष्ट हुए और उसका परिणाम प्राण जिस स्रोतस से बहता है उस स्रोतस पे होने लगा, यानी ये अपानावृत्त प्राण, ऐसी किस प्रकार से पैथोलॉजी हो गई। प्रदुष्टः स्रोतांसि स्रोतांसि एव प्रदूषयति। चरक विमान स्थान का जो पांचवा अध्याय उसमें से श्लोक नंबर नौ, एक स्रोतस दुष्ट होने लगा तो वो दूसरे स्रोतस को दुष्ट करने लगता है। तो इसी कारण शायद कि अपान क्षेत्र दुष्ट होने के कारण वो उसका परिणाम कौन से स्रोतस पे हो रहा है ये हम नहीं बता सकते। उनमें से एक स्रोतस प्राण जिस स्रोतस से बहता है वो है, इसी कारण शिरोरुजा ये लक्षण वहां पे उत्पन्न होता है। हुँ? फिर विनामो, विनाम मीन्स बेंडिंग, फॉरवर्ड बेंडिंग। अगर अपान क्षेत्र में शूल ज्यादा है तो रुग्ण क्या कहता है कि बस्ती प्रदेश पे हाथ रखकर थोड़ा आगे झुकता है, तो it actually indicates the pain, tremendous pain, acute pain the patient is feeling, due to which in that scenario there is a vinam lakshan arises. And वंक्षण आनाह, सो वंक्षण प्रदेश में ग्रह होना, ये लक्षण भी आपान प्रतिलोमित होने के कारण उत्पन्न होते हैं। तो इस प्रकार से बस्ती मेहनयोः शूलम मूत्रकृष्यम शिरोरुजा विनामो वंक्षण आनाहा स्यात् लिंगम मूत्र निग्रहे। तो इस प्रकार से ये लक्षणों की उत्पत्ति यहाँ पे होती है। अब इसकी चिकित्सा किस प्रकार से करनी है उसका वर्णन आगे श्लोक नंबर सात में किया है। स्वेद अवगाह अभ्यंगान सर्पिषाः च अवपीडकम मूत्रे प्रतिहते कुर्यात् त्रिविधम बस्तिकर्म च। तो मूत्रवेग विधारण की चिकित्सा में सबसे पहले उन्होंने कहा स्वेद, अलग अलग स्वेद, उसमें से एक स्वेद उन्होंने आगे कहा अवगाह स्वेद, तब बात वातकन द्रव्य है, अपान को अनुलोमित करने वाले द्रव्य है, इनका क्वाथ तैयार कीजिए, उसमें पेशेंट को बैठने के लिए कटी प्रदेश से नीचे भाग उसमें डुबोकर बैठने के लिए कहिए, अवगाह स्वेद इंपॉर्टेंट वन। और मूत्रवेग विधारण जो जो लक्षण उत्पन्न होते हैं उसमें फिर हम वो बस्तीशूल में भी दे सकते हैं, मूत्रकृच्छ में भी दे सकते हैं। हाँ, अगर मूत्रवेग अवरोध से शिरोरुजा यह लक्षण है, अपानावृत्त प्राण जैसी सिम्टोमेटोलॉजी है, तो उसमें भी हम स्वेद दे सकते हैं, अवगाह स्वेद दे सकते हैं। और, और एक स्पेशल प्रकार का स्वेद आया है मूत्रवेग के लिए, बस्तीशूल के लिए, जिसका वर्णन चरक सिद्धिस्थान का जो नौवां अध्याय है उस नौवें अध्याय में श्लोक नंबर जो आठ है, page number seven one seven है, उसमें एक बीच में एक लाइन है, देखो, <clears throat> बस्तो तु कुंभी स्वेदः। तो बस्ती रोगों के लिए, बस्ती मर्माघात के लिए कुंभी स्वेद, ये स्पेशल टाइप का स्वेद उन्होंने कहा है। तो आप अवेलेबिलिटी के अनुसार डिफरेंट स्वेद, आप नाड़ी स्वेद दे सकते हो क्या? दे ही सकते हो, लेकिन प्रिसाइज स्वेद अगर देना है तो दो प्रकार के स्वेद उन्होंने कहे। कुंभी स्वेद, वातघ्न द्रव्य जो है अपान को अनुलोमित करने वाले, ऐसे द्रव्य का क्वाथ करके पेशेंट को सुपाइन एक बेड पे लिटा के पेशेंट का कटी प्रदेश जिस प्रदेश में आता है, पेशेंट का रुक और बस्ती जिस प्रदेश में आता है उसके बराबर नीचे कुंभी रख के उसमें वातघ्न द्रव्यों का क्वाथ रखना है और उससे जो स्वेदन होता है तो वो कुंभी स्वेद कहलाता है। That that means the theme is the direct application of the bashpa from this vatagna dravya over the organ. तो ये कुंभी स्वेद में अपेक्षित है। तो इस प्रकार से कुंभी स्वेद और अवगाह स्वेद अभ्यंग, तो उस प्रदेश में अपान क्षेत्र में उसकी गति अनुलोमित करने के लिए अभ्यंग की क्रिया करनी है। और स्पेशल चिकित्सा उन्होंने कही सर्पेश अवपीड़कम। हाँ? तो ये अवपीड़क सर्पी, ऐसी स्पेशल चिकित्सा मूत्रवेग विदारण में, मूत्रज रोगों में उन्होंने कही है। तो ये अवपीड़क घृत मूत्रज विकारों का विशेष उपाय है। अभी इस मूत्रवेग विदारण में अपान का वैगुण्य होने के कारण भी उन्होंने अवपीड़क तैल ऐसा नहीं कहा, उन्होंने अवपीड़क घृत कहा। ऐसा क्यों? वात का वैगुण्य है तो वात के लिए तो घृत से अच्छा तैल है, तो फिर उन्होंने तैलपान क्यों नहीं कहा? क्योंकि तैल यानी तिल तैल, इसके गुणधर्म अगर हम पढ़ते हैं तो वो अल्प मूत्रत्व करता है, ऐसा शास्त्र में कहा है। और जो अल्पमूत्रत्व करता है उसका ओरली जो है लेना, मुख से उसका सेवन करना, ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है। हम्म इसी कारण यहाँ पे उन्होंने घृत का वर्णन किया, अवपीड़क घृत का वर्णन किया। हम्म और मूत्र की अभिव्यक्ति आहार से द्रव किट्ट का निर्मिति ये पक्वाशय में अगर होती है, फिर भी उसकी निर्मिति, उसके क्लेद वहन का कार्य पूरे शरीर में होता है। मूत्र ये अन्न का द्रव किट्ट है, वो पूरे शरीर में घूमकर क्लेद कलेक्ट करता है। इसी कारण उन्होंने, शास्त्रकारों ने अवपीड़क घृत की योजना की है। ये अवपीड़क घृत किस प्रकार से देते हैं, तो उसका फर्स्ट डोज प्राक भक्त एंड सेकंड डोज जीर्णांतिकम उत्तमम मात्रया। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है कि आजकल जो मूत्र विकार हमको मिलते हैं, बी पी एच जैसे हो या किडनी फेल्यूर जैसे हो, सी आर एफ जैसे हो, हा? तो उसमें भी हम इन सब मूत्रज विकारों में अवपीड़क घृत का अवपीड़क घृत की योजना कर सकते हैं। चरकाचार्य जी ने अधोनाभिगत वायु में अवपीड़क घृत का योजना करने को कहा है। देखिए, चरक चिकित्सा स्थान का जो अट्ठाईस चैप्टर है, उस अट्ठाईस चैप्टर में श्लोक नंबर जो निन्यानवे है, पेज नंबर छह सौ इक्कीस, बाहु शीर्षगते नस्यम पानम च उत्तर भक्तिकम बस्तिकर्मं तु अधोनाभे शस्यते च अवपीडकाः। तो ये अवपीड़क घृत की योजना मूत्रज विकारों में करना ये इंपॉर्टेंट चीज है। हा? ये अवपीड़क घृत अन्य किसी व्याधि में नहीं कहा, अधोनाभिगत वायु मूत्रज विकारों में भी शास्त्रकारों ने कहा। तो ये भी सोचने की, चिंतन की करने की बात है और इस विषय में थोड़ा और अनुसंधान और थोड़ा चिंतन और थोड़ा रिसर्च होना जरूरी है कि मूत्रज विकारों में अवपीड़क घृत किस प्रकार से कार्य करता है, किस प्रकार से उसकी मोड ऑफ एक्शन होती है। और शास्त्रकारों ने केवल मूत्रज विकारों में भी ये क्यों कहा, अन्य दूसरे विकारों में ये क्यों नहीं कहा? तो इसमें भी थोड़ा थोड़ा होना, चिंतन होना जरूरी है। और फिर त्रिविध अवस्थी ही, तो वायु के लिए निरूह, अनुवासन और उत्तर बस्ती, ये तीनों बस्ती का योजना करने का आदेश शास्त्रकारों ने कहा है। तो स्वेद अवगाह अभ्यंगान सर्पेश अवपीड़कम मूत्रे प्रतिहते कुर्यात् त्रिविधम बस्ती कर्म च। तो इस प्रकार से ये मूत्रज वेग विधारण से जो लक्षण उत्पन्न होते हैं उनकी चिकित्सा करनी है। अभी आगे श्लोक नंबर आठ में पुरुष वेग विधारण के लक्षणों की लक्षणों का उन्होंने उल्लेख किया है। तो यहाँ पे कंट्रोलर वायु भी अपान है, एक्सचेंजेबल एंटिटी अभी पुरुष है और स्थान अपान क्षेत्र है, पक्वाशय है, पुरुष वह स्रोतस है, तो उसमें लक्षण हमको दिखेंगे। तो पक्वाशय शिरशूलम वातवर्चो अप्रवर्तनम पिंडिकोद्वेष्टेन आत्मानं पुरुषे स्यात् विधारिते। मूत्रवेग विधारण में सबसे पहले बस्ती शूल था, यहाँ पे पक्वाशय शूल है, तो नेचुरली है, अपान का स्थान है। यहाँ पे भी शिरशूल ये लक्षण उन्होंने कहा है और मूत्रवेग विधारण में भी शिरोरुजा लक्षण कहा है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि मूत्र पुरुष यो हो, ये दोनों वेग के विधारण में शिरशूल ये लक्षण उत्पन्न होता है। अपानावृत्त प्राण ये कंडीशन दोनों अवस्था में उत्पन्न होती है, जिसके कारण शिरशूल ये अलग लक्षण, ये संप्राप्ति महिमना है, ऐसा इस प्रकार का अलग लक्षण दोनों वेग विधारण में उत्पन्न होता है। हुँ? और इस शकृत रोध से पिंडिकोद्वेष्टेन इस प्रकार का लक्षण भी उत्पन्न होता है, ऐसा कहा है। हा? अब ये लक्षण क्यों उत्पन्न होता है, ये भी थोड़ा सा विशेष लक्षण है। वाग्भटाचार्य जी ने इस पुरुष वेग विधारण में और एक लक्षण ऐड किया, प्रतिश्याय। तो ये भी अलग लक्षण है कि पुरुष वेग विधारण हो रहा है और रुग्ण को प्रतिश्याय है। तो अगर इस प्रकार से जो अलग अलग लक्षण शास्त्र में आते हैं तो उसका अलग से अध्ययन करना चाहिए, अलग से उसकी उसका ध्यान रखना चाहिए। अगर जीर्ण प्रतिश्याय का रुग्ण आता है तो उसमें पुरुष वेग विधारण की हिस्ट्री है क्या, तो ये जानना चाहिए। क्योंकि प्रतिश्याय के हेतु अगर हम पढ़ेंगे चरक चिकित्सा स्थान के छब्बीस अध्याय में, तो उसकी शुरुआत संधारणात् से हुई है। वेग संधारण करना ये प्रतिश्याय का प्रथम हेतु उन्होंने कहा है। वाग्भटाचार्य जी ने पुरुष वेग विधारण से प्रतिश्याय लक्षण उत्पन्न हो, होता है ऐसा कहा है। और इसकी चिकित्सा में विजया से सेव्या, प्रतिश्याय की चिकित्सा क्या करनी है, रोज एक हरित की फल सेवन करने को देना है। वो क्यों देना है? अगर वो प्रतिश्याय पुरुष वेग विधारण से उत्पन्न है तो उस पुरुष वेग विधारण की चिकित्सा के लिए वो पुरुष का अपान का अनुलोमन हो, इसलिए उस प्रतिश्याय की चिकित्सा में विजया च सेव्या इस प्रकार से आदेश उन्होंने किया है।
अभी यहाँ पे जो लक्षण है, पक्वाशय शूलम शिरशूलम वातवर्चो अप्रवर्तनम। पक्वाशय शूल ये लक्षण सबसे पहले उत्पन्न होता है। हमको मालूम है पक्वाशय ये कोष्ठांग है, वो मातृज अवयव है, हा? वो पुरुष धरा कलय का स्थान है, यानी उस कला के अधिष्ठान में मलमूत्र का विभजन होता है। चरक विमान स्थान पांचवें अध्याय में ये हमने पढ़ा है कि वो पुरुष वह स्रोतस का मूल है, तो पुरुष वेग विधारण से वहां पे शूल उत्पन्न होगा ही। और जो अवस्था पाक जो है, तृतीय अवस्था पाक, हाँ, उस तृतीय अवस्था पाक का स्थान भी पक्वाशय है। परिपिंडितवाद पक्वस्य वायु स्यात् कटुभावताः। परिपिंडित ऐसा पुरुष उत्पन्न करना ये पक्वाशय में होता है तृतीय अवस्था पाक से। तो नेचुरली पुरुष वेग विधारण से पक्वाशय हैम्पर होगा, पक्वाशय में वात का प्रकोप होगा और ये लक्षण उत्पन्न होंगे। हाँ, शिरशूल, जैसा ऊपर मूत्र वेग विधारण में ये लक्षण है, वैसा पुरुष वेग विधारण में भी शिरशूल ये लक्षण है। देखिए शिरशूल ये लक्षण और यह शिरशूल ये लक्षण की निर्मिति किस प्रकार से होती है, इसका वर्णन इसी चरक सूत्र स्थान के अध्याय जो सत्रह है, कियंता शिरसी अध्याय, उसमें श्लोक नंबर ग्यारह में किया है। उस शिरोरोग की संप्राप्ति का वर्णन, पेज नंबर निन्यानवे। वातादयाः प्रकुप्यन्ति शिरस्य अस्त्रं च दुष्यति तथा शिरसि जायन्ते रोगाः विविध लक्षणाः। सो वातादयः प्रकुप्यन्ति शिरस्य अस्त्रं च दुष्यति, इसके कारण शिरोरुजा शिरशूल ये लक्षण उत्पन्न होते हैं। हा? और ये जो शिरोरोग जो है, जो इस श्लोक नंबर चरक सूत्र सत्रह में वर्णित है, उसके अगर हेतु देखें तो श्लोक नंबर आठ में हेतु का वर्णन है, संधारणात् दिवा स्वप्नात् रात्रो जागरणात् मदात। ये हेतुओं की शुरुआत भी संधारण से है, तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज है कि संधारण ये प्रथम हेतु शिरोरोगों का कहा है। मूत्रवेग विधारण में शिरोरुजा है, पुरुष वेग विधारण में शिरशूल है, और संधारण प्रथम हेतु कोटेड फॉर the शिरोरोग। और यहाँ पे शिरशूल ये लक्षण कहा है, लेकिन शिरशूल ये उपलक्षण मात्र है। अगर अपान प्रतिलोमित होता है तो केवल वो शिरशूल, शिर प्रदेश में शूल हर बार उत्पन्न करेगा ऐसा नहीं। तो different different kinds of शिरोविकार वो उत्पन्न कर सकता है। उसका वर्णन चरक सूत्र सत्रहवें अध्याय में श्लोक नंबर थर्टीन जो है, प्रधाव भेदको वास्या सर्वं वा रुज्यते शिरः प्रतिश्याय मुखनासा अक्षिकर्ण शिरो अक्षिकर्ण रोग शिरोभ्रमाः अर्दितं शिरसा कंपो गलमन्या अनुग्रह विविधांश अपरे रोगा वातादि कृमि संभवा। इस प्रकार से अन्य अन्य प्रकार के शिरो रोग भी हो सकते हैं। हर बार केवल शिरोशूल होगा ऐसा नहीं, शिरोशूल प्रीडोमिनेंटली होगा, प्रायः होगा, जनरली होगा, लेकिन उसके साथ साथ ये अन्य लक्षण भी हो सकते हैं। फिर उन्होंने कहा वातवर्चो अप्रवर्तनम, वर्चस का प्रवर्तन नहीं होता है। तो ये लक्षण है, ये कॉमन लक्षण है। अन्य अन्य भिन्न भिन्न व्याधियों में भी रुग्ण ये लक्षण लेके हमारे पास आता है, वातवर्चो अप्रवर्तनम। तो उसका डिफरेंशियल डायग्नोसिस किस प्रकार से करना है, तो चरक चिकित्सा स्थान का जो अट्ठाईस अध्याय है, उस अट्ठाईस अध्याय में जो श्लोक नंबर चौबीस है, तो कोष्ठगत वायु का जो वर्णन है उसमें तत्र कोष्ठास्त्रिते दुष्टे निग्रहो मूत्रवर्चसो, तो कोष्ठगत वायु में वर्चस निग्रह लक्षण मिलता है। तो इसी अध्याय में श्लोक नंबर अट्ठाईस जो है, हा? तो पक्वाशय पक्वाशयस्थो अंतरकूजम शूल आटपो करोति च कृच्छमूत्र पुरुषत्वम अनाहत्रिक वेदनाम। तो इस प्रकार से पक्वाशयगत वायु में भी हमको वातवर्चो प्रवर्तनम इस प्रकार का लक्षण मिलता है। इसी अध्याय में श्लोक नंबर छब्बीस जो है, गुदगत वायु, गृहो विण्मूत्र वातानाम शूलाध्मान अश्म शर्कराः जंगावृत्तिक पाद पृष्ठरोग शोषो गुदस्थितैः। तो गुदस्थित वायु में, गुदगत वायु में हमको वातवर्चो अप्रवर्तनम या फिर वर्चो निग्रह ये लक्षण मिलता है। और इसी अध्याय में चरक चिकित्सा स्थान अध्याय अट्ठाईस श्लोक नंबर सेवेंटी, उसमें जो पुरुषावृत्त वायु है, वर्चसोवती विबंधो अदाह स्वे स्थाने परिकृतन्ति व्रजति आशु जराम स्नेहो भुक्ते चान हीयते नरः। तो इस विडावृत्त वायु या पुरुषावृत्त वायु में भी हमको वातवर्चो अप्रवर्तनम इस प्रकार का लक्षण मिलता है। तो ये लक्षण भिन्न भिन्न प्रकार से रुग्ण में उत्पन्न हो सकते हैं। तो उसकी बेसिकली हिस्ट्री क्या है, इतिहास क्या है, ये जानकर हमको उसका डायग्नोसिस करना है। और पिंडिकोद्वेष्टेन ये स्पेशल लक्षण यहाँ पे उत्पन्न होता है। अभी पिंडिकोद्वेष्टन ये लक्षण क्यों उत्पन्न होता है उसका रैशनल हम नहीं कह सकते कि पुरुष वेग विधारण है और पेशेंट कह रहा है कि पिंडिकोद्वेष्टन है। हाँ, पेशेंट नेचुरली आपके पास पिंडिकोद्वेष्टन ये लक्षण प्रीडोमिनेंटली लेके आएगा। अगर उसकी हम हिस्ट्री बराबर लेते हैं तो शायद पुरुष वेग विधारण ये एक कारण वहां पे मिल सकता है। चरक चिकित्सा स्थान का जो अध्याय अट्ठाईस है उसमें श्लोक नंबर बत्तीस है मांसगत वायु, उस मांसगत वायु में, मांसावृत वायु में ये लक्षण हमको मिल सकते हैं पिंडिकोद्वेष्टन। तो ये भी थोड़ी सी जानने की बात है। तो इस प्रकार से ये पुरुष वेग विधारण में पक्वाशय शिरशूलम वातवर्चो अप्रवर्तनम पिंडिकोद्वेष्टेन अध्मानम। अध्मान क्यों उत्पन्न होगा? अपान प्रतिलोमित हो गया, इसके कारण अध्मान ये लक्षण होगा। पुरुषे स्यात् विधार्ते। अब इसकी चिकित्सा, अब इसकी चिकित्सा श्लोक नंबर नौ में है स्वेद अभ्यंग अवगाहस्य। अभी देखो स्वेद अभ्यंग अवगाह ये अपान के अनुलोमित करने की चिकित्सा जो मूत्र एक विधारण में भी कही है वही यहाँ पे कॉमन है। स्वेद अभ्यंग अवगाहस्य वर्तयो हो बस्ती कर्म च। वर्तया वर्तयो, हाँ, पुरुष का प्रवर्तन होने के लिए जो डिफरेंट काइंड्स ऑफ वर्ती का वर्णन है, जिसका चरक चिकित्सा स्थान छब्बीस जो त्रिमर्मीय चिकित्सा अध्याय है उसमें उदावर्त की चिकित्सा में वर्तियों का वर्णन है, तो उस वर्तियों का यूटिलाइजेशन वहां पे करना चाहिए। बस्ती कर्म च, तो वायु का अनुलोमन करने के लिए, पुरुष का प्रवर्तन करने के लिए, कोष्ठ शोधन करने के लिए निरूह का और फिर अनुवासन का वहां पे वापर कर सकते हैं। हितम प्रतिहते वर्चस्य अन्नपानम प्रमाथि च। यहाँ पे चरकाचार्य जी ने प्रमाथि अन्नपान ऐसा शब्द यहाँ पे उन्होंने यूज किया है। अभी इसकी टीका देखे तो प्रमाथि अन्नपान का चक्रपाणि जी ने अर्थ अनुलोमनम ऐसा किया है। अनुलोमन अन्नपान का यूटिलाइजेशन करना, वापर करना आहार में। वाग्भटाचार्य जी ने प्रमाथि अन्नपान ऐसा शब्द नहीं कहा, उन्होंने उस जगह पे विडबेदी आहार ऐसा कहा। तो इस प्रकार से विडबेदी आहार, अनुलोमन आहार रुग्ण को देना चाहिए अगर पुरुष वेग विधारण है। अगर आप ओल्ड एज के रुग्ण देखते हो ना, या फिर लॉन्ग स्टैंडिंग डायबिटीज ऐसा रहे तो उनमें पुरुष वर्चसो अप्रवर्तनम, वर्चसो वातवर्चो अप्रवर्तनम, ये लक्षण बहुत ही कॉमन मिलता है।
तो उसमें हम प्रमाथी अन्नपान का उपयोग, विडभेदी आहार का उपयोग अगर आप करते हैं तो नेचुरली जो औषध है वो औषध के साथ साथ अगर हम आहार में भी योजना करते हैं तो रिजल्ट सुलभता से और जल्दी मिल पाते हैं। तो इस प्रकार से ये पुरुष वेग विधारण की चिकित्सा है। इसके आगे और अन्य जो वेग हैं, तो
अभी उससे आगे जो शुक्र वेग विधारण है, चरक सूत्र सातवां अध्याय श्लोक नंबर दस, चक्रपाणि टीका पेज नंबर उनचास, उससे आगे पढ़ना चालू करेंगे, वो समझने की कोशिश करेंगे, उस पर थोड़ा चिंतन करेंगे। तो ये दसवां श्लोक जो है शुक्र वेग विधारण का, उसमें आचार्य कहते हैं मेढ्रे रुषणयोः शूलम अंगमर्दो हृदि व्यथा भवेत् प्रतिहते शुक्रे विबद्धम मूत्रमेव च। तो जैसे हमने पिछली बार भी चर्चा की थी कि ये मूत्रवेग विधारण या फिर पुरुष वेग विधारण या कोई भी वेग विधारण को समझना किस प्रकार से है, वहाँ पे एक्सचेंजेबल एंटिटी कौन सी है, कंट्रोलर वायु कौन सा है और उसका स्थान कौन सा है। तो इस प्रकार से देखा जाए तो यहाँ पे शुक्र एक्सचेंजेबल एंटिटी है, कंट्रोलर जो है वो वायु है और स्थान अपान क्षेत्र, शुक्रभ संस्थान, शुक्रभ स्रोतस इस प्रकार का है। तो अगर शुक्र वेगावरोध हो रहा है तो इस अपान क्षेत्र में लक्षणों की निर्मित होना स्वाभाविक है। तो उस प्रकार से उन्होंने मेढ्रय रुषणयोः शूलम ऐसा लक्षण उन्होंने दिया है, मेढ्र शूल और रुषण शूल, शुक्र वेग अवरोध से उत्पन्न होने वाला लक्षण अपान क्षेत्र में मेढ्र शूल और रुषण शूल उत्पन्न होगा। अंगमर्दो, यह सार्वदेहिक वात प्रकोप के कारण अंगमर्द ये लक्षण उत्पन्न होगा। शुक्र का प्रवर्तन अपान क्षेत्र से होता है, लेकिन शुक्र का स्थान सार्वदेहिक है ऐसा भी कहा है। तो इसी कारण शुक्र वेगावरोध से अंगमर्द सार्वदेहिक वात प्रकोप वात प्रकोप से उत्पन्न होगा। और एक टिपिकल लक्षण उन्होंने कहा है हृदय व्यथा, हृदय में व्यथा। शुक्र वेगावरोध के कारण हृदय व्यथा ये लक्षण उत्पन्न होता है। यह लक्षण क्यों उत्पन्न होगा, कैसे उत्पन्न होगा? देखिए, अष्टांग संग्रहकारों ने लिखा है कि योनो च शुक्र प्रतिपादनो वायु, योनि में शुक्र पहुंचाने का काम वायु कहता है करता है। और हमको मालूम है ये जो वायु है, व्यान वायु है, व्यानो हृदय स्थितः, उसका स्थान हृदय है। इसी कारण शुक्र अति उदीरण से या फिर शुक्र वेगावरोध से हृदगत बाधा उत्पन्न होगी, उत्पन्न होती है।
दिमाग में ये सवाल जरूर उत्पन्न होता है कि ये शुक्र वेगावरोध की क्लिनिकल यूटिलिटी क्या है। आजकल कोई शुक्र वेगावरोध ये हेतु लेके कोई पेशेंट हमारे पास आता है क्या? तो फिर ये शुक्र वेगावरोध को हम किस प्रकार से समझे? देखिए, आज वैसे शुक्र वेगावरोध के पेशेंट ये हेतु लेके पेशेंट नहीं आएंगे, नहीं आते हैं, लेकिन सोसाइटी में या फिर टीनेज में बच्चों में हस्तमैथुन नाम का जो प्रकार है वो बढ़ रहा है। बच्चों में ग्यारह बारह साल से लेके बीस पच्चीस साल तक पोर्नोग्राफी देखने का प्रमाण भी ज़्यादा बढ़ रहा है। तो इसके कारण शुक्र वेगावरोध नहीं हो रहा है, लेकिन उसके विपरीत शुक्र अति उदीरण हो रहा है। तो हमारे सामने क्लिनिकली अगर पेशेंट आएगा तो वो शुक्र अति उदीरण का पेशेंट आएगा और शुक्र अति उदीरण के कारण वो लक्षणों की निर्मित लेके हमारे पास आएगा। और रुग्ण डायरेक्टली ये हेतु नहीं बताएगा, हमको हेतु उसका लेते समय, हेतु एक्सट्रैक्ट करते समय ये पूछना पड़ेगा, उस तक, उस हेतु तक हमको जाना होगा। ये वैद्य का कौशल्य है। एक रुग्ण आया था अठारह साल का, उसकी कंप्लेंट थी पूरे हाथों में ट्रिमर्स, हाथों में पूरा कंप, सॉरी, वो कोई भी चीज करता है, लिखता है, बैठता है, तो उसके हाथों में ट्रिमर चालू होते थे। कम से कम छः सात महीने से ये कंप्लेंट थी। उसने इस कंप्लेंट के लिए पूरे न्यूरोफिजिशियन, न्यूरोसर्जन, उन सबको दिखाया था और उन्होंने अर्ली स्टेज ऑफ पार्किंसोनिज्म ऐसा डायग्नोसिस करके ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल शुरू कर दिया था। लेकिन दो तीन महीने वो उपचार करते हुए भी उसको उसमें कोई राहत नहीं दी। जो रुग्ण हमारे पास आया, हमने उसका पूरा एग्जामिनेशन किया और जब उसके हेतु लिया, हेतु एक्सट्रैक्शन किया, तो एक प्रधान हेतु शुक्रवेग अति उदीरण था। और ये शुक्रवेग अति उदीरण के कारण जो सार्वदैहिक वात प्रकोप होता है, उस सार्वदैहिक वात प्रकोप से ट्रिमर्स या फिर कंप ये लक्षण उत्पन्न उसमें हो रहा था। जब ये हेतु बंद किया, और ये, हालांकि ये हेतु बंद करने के लिए बहुत ही काउंसलिंग की, हाँ, मन को शांत करने की, या फिर उसमें के लिए ध्यान है, उसके लिए मन पे काम करने वाली कोई दवाइयाँ हैं, कल्याणक घृत जैसा मेडिसिन है, तो इन दवाइयों का वापर करके, यूज करके जब ये हेतु त्याग होगा या हुआ था उस रुग्ण में, तब ये ट्रिमर लक्षण लगभग दो या तीन सप्ताह में पूरी तरीके से कम हुआ था।
तो ये जानने की बात है कि अगर यंग एज में पेशेंट आपके पास वात व्याधि का आता है तो शुक्रवेग अति उदरण उसमें लक्षण, उसमें हेतु है या नहीं, ये थोड़ा सोचना पड़ेगा। अब इसकी चिकित्सा क्या है, तो देखो आगे उन्होंने श्लोक नंबर ग्यारह में उसकी चिकित्सा कही है। तत्र अभ्यंगो अवगाहस्य मदिरा चरणायुधा शालीपयो निरोहस्य शस्तम मैथुनमेव च। अभ्यंग अवगाह उन्होंने कहा क्योंकि वो वात शमन की चिकित्सा है। शुक्र वेग अतिउदरण या शुक्र वेगावरोध से जो सार्वदैहिक वात प्रकोप होगा उसकी चिकित्सा करने के लिए अभ्यंग है, अवगाह है, अपान क्षेत्र में अवगाह करना है। लेकिन ये जो शुक्रवेग चिकित्सा है उसका वैशिष्ट्य क्या है, ये ऐसा एक ही श्लोक है वेग चिकित्सा का जिस चिकित्सा में द्रव्य का उल्लेख है। दूसरी चिकित्सा हम अगर पढ़ते हैं वेगावरोध की तो उसमें केवल सिद्धांत है, अभ्यंग करो, बस्ती दे दो, प्रमाति अन्नपान दे दो, लेकिन द्रव्य का उल्लेख नहीं मिलता। यही केवल शुक्रवेग चिकित्सा है जहां में एक द्रव्य का उल्लेख आता है, उस द्रव्य का नाम है चरणायुधा। चरण ही जिसका आयुध है, ऐसा ऐसा कौन है? ऐसा कुक्कुट है। कुक्कुट इधर उधर घूमता रहता है, हा? वो अपने चोंच से क्या करता है, वो अन्न सेवन करता है, विष्कीर है। हुँ? तो इस प्रकार का जो चरणायुध है, कुक्कुट है, उसका सेवन करने को कहा है। हुँ? आजकल मार्केट में जो बॉयलर कुक्कुट मिलता है, बॉयलर चिकन मिलता है, वो यहाँ पे अपेक्षित नहीं है। वो सतत घूमता रहता है, इधर उधर भागता है, गतिशील रहता है। इस प्रकार का कुक्कुट वो शुक्र की चिकित्सा में प्रयोजित करने का आदेश है। वाग्भट जी ने ये चरणायुध के जगह पे उन्होंने एक दूसरा पर्याय शब्द यूज किया है। उन्होंने कहा है ताम्र चूड़ा, यानी ताम्रवर्णी रक्तवर्णी शिखा जिसको है, हा? ऐसा वो। आजकल जो कुक्कुट मिलता है वो ताम्रचूड़ रहता है क्या? नहीं रहता। तो ये थोड़ी सोचने की बात है कि चरणायुध उन्होंने कहा, कुक्कुट कहा, तो मार्केट में जो मिलता है वो दे दो। वैसा अगर आप करेंगे तो वो चिकित्सा फलप्रद नहीं होगी, क्योंकि वो द्रव्य ग्रंथकारों को उस प्रकार से अपेक्षित नहीं है। और दूसरी बड़ी बात, शास्त्रकारों ने, ग्रंथकारों ने कुक्कुट चरणायुध यानी नर कुक्कुट सेवन करने का आदेश दिया है।
हम या फिर रुग्ण जो सेवन करता है वो फीमेल कुक्कुट रहता है मोस्टली। तो ये भी सोचने की बात है कि चिकित्सा शुक्र वेग की करते समय अति उदीरण की करो या वेगावरोध की करो, कुक्कुट सेवन करने को कहा है, वो कुक्कुट जो है ग्राम्य कुक्कुट होना चाहिए, बॉयलर कुक्कुट नहीं होना चाहिए, वो इधर उधर दिन भर घूमने वाला कुक्कुट होना चाहिए, ताम्र चूड़ा उसका होना चाहिए, वो नर कुक्कुट होना चाहिए। तो इस प्रकार से हम सोचते हैं और उस अवस्था के अनुसार चिकित्सा करते हैं, तो वो जो है चरणायुध या फिर कुक्कुट है वो शुक्र के लिए लाभप्रद होगा। एजोस्पर्मिया का एक हेतु ग्राम्य आहार है और ताम्रचूर्ण चरणायुध ये रुष्य है। लेकिन अगर आप बॉयलर चिकन अति मात्रा में सेवन करते हैं तो वो चिकन शुक्रगामी इंद्रियगामी होने के कारण उस शुक्र स्थान में विकृत कफ और विकृत गुरु गुण को बढ़ाता है। इसलिए शुक्र दृष्टि के जो पेशेंट आते हैं उनमें अगर वो बॉयलर चिकन सेवन करने का अगर हेतु मिलता है तो वो हमको हेतु त्याग करना प्रथम आवश्यक है। वाग्भट जी ने इस चिकित्सा में, शुक्र की चिकित्सा में और एक विशेष कहा है। उन्होंने बस्ती शुद्धिकर द्रव्य देने को कहा है। बस्ती शुद्धिकर द्रव्य जैसे कि नारियल, नारिकेल और कुष्मांड, इस प्रकार। तो ये भी वाग्भट जी का वैशिष्ट्य है कि जो चरक जी ने नहीं कहा कि मूत्रवेग की चिकित्सा में उन्होंने बस्ती शुद्धिकर द्रव्य देने को कहा। इसी कारण अगर शुक्र दृष्टि का पेशेंट आता है तो उसको अवस्था के अनुरूप योग्य ऐसा नरकुक्कुट सेवन करने का आदेश देना और उसके साथ कुष्मांड रसायन, कुष्मांड खीर, कुष्मांड पाक का सेवन हम करा सकते हैं। और अगर if possible possible है तो रुग्ण का जो आहार हम पकाते हैं वो अगर नारिकेल तेल में करते हैं तो वो भी ज़्यादा लाभप्रद होता है। तो इसी प्रकार शुक्रवेग की चिकित्सा उन्होंने कही है। आगे श्लोक नंबर बारह में अधोवात अवरोध का वर्णन है। संगो विण्मूत्रवातानाम आध्मानं वेदना क्लमः जठरे वातजाश्च अन्ये रोगाः स्युः वात निग्रहात्। अधोवात अवरोध के कारण किस किस प्रकार के लक्षणों की निर्मित होती है उसका यहाँ पे वर्णन किया है। तो एक्सचेंजेबल एंटिटी अधोवात है, कंट्रोलर वायु अपान है और अपान क्षेत्र जैसे है पक्वाशय है, और पुरुषाशय है, तो ये जो अवयव है, ये जो स्थान है, उसमें लक्षणों की निर्मित होना लाजमी है, स्वाभाविक है। तो लक्षण किस प्रकार के हैं? विणमूत्र वातानाम संगो, विट और मूत्र इसका संग उत्पन्न होगा। अपान का अवरोध होने से वो अपान उदावर्तित होगा और पुरुष का और मूत्र का संग ये लक्षण उत्पन्न होगा। अध्मानम, अध्मान ये लक्षण उत्पन्न होगा। अपान का प्रतिलोम हो गया अपान और उसके कारण अध्मान ये लक्षण उत्पन्न हुआ और अपान क्षेत्र में वेदना, वो अपान वायु प्रतिलोमित अपान वायु उत्पन्न करेगा। कलमाहा जठरे वातरा वातजाश्च अन्य रोगाः, और एक बार वो अपान उदावर्तित हो गया तो वो कोष्ठ में जाके भिन्न भिन्न प्रकार की लक्षणों की निर्मित कर सकता है। इसको हम आवरण के भाषा में अपान आवृत्त समान कहेंगे। अपान प्रतिलोमित हो गया, अपान जिस स्रोत से बहता है वो स्रोत दुष्ट हो गए और उसका परिणाम समान जिस स्रोत से बहता है उस स्रोत पे होने लगा। इसी कारण अपानावृत्त समान, ऐसे जठरे वातजाः अन्य रोगाः, इस प्रकार के लक्षणों की निर्मित होगी। अग्निमांद्य है, कोष्ठशूल है, हाँ, तो इस प्रकार के लक्षण शायद उसमें मिलते हैं अधोवात अवरोध में। स्युवात निग्रहात। अब इसकी चिकित्सा किस प्रकार की है वो उन्होंने आगे श्लोक नंबर थर्टीन में कहा। स्नेह स्वेद विधिस्तत्र वर्तयो भोजनानि च पानानि बस्तयश्चैव शस्तं वातानुलोमनम। तो देखो, स्नेह स्वेद विधि जो है वात शमन के लिए वो विधि, और वर्तयो हो भोजनानि च, भोजन जो है वो भी अनुलोमन भोजन करना है और वर्ती अपान का अनुलोमन करने के लिए। तो उदावर्त चिकित्सा में जो आदेश है, चरक चिकित्सा स्थान छब्बीस अध्याय, त्रिमर्मीय चिकित्सीय अध्याय, उस त्रिमर्मीय चिकित्सीय अध्याय में सबसे पहले उदावर्त का वर्णन आता है। तो उदावर्त के जो चिकित्सा वहाँ पे सिद्धांत बताए हैं उस सिद्धांतों का यहाँ पे आप यूटिलाइजेशन कर सकते हो। तो ये भी इम्पोर्टेंट चीज है कि पानानि बस्तयश्चैव शस्तम वातानुलोमन, और अपान का अनुलोमन करने के लिए विविध प्रकार की बस्तियों का भी यहाँ पे यूज करने का उन्होंने आदेश दिया है। तो इस प्रकार से अधोवात अवरोध की चिकित्सा का वर्णन श्लोक नंबर थर्टीन में आता है। आगे श्लोक नंबर फोर्टीन में छर्दी वेग अवरोध का वर्णन है। कंडु कोठ अरुचि व्यंग शोथ पांडवामय ज्वराः कुष्ठरुल्लास विसर्प छर्दी निग्रहजा गदाः।
छर्दी वेगावरोध। सबसे पहले दिमाग में ये सवाल आता है, आजकल या आजकल या कोई भी छर्दी वेग का अवरोध कैसे करेगा? हमको अगर छर्दी आती है तो हम क्या उसको रोक देते हैं क्या? नहीं, हम तो भड़ाक से वो छर्दी वेग निकालते हैं। तो फिर आचार्यों ने छर्दी वेगावरोध का वर्णन क्यों किया? Do you ever hold chardi? Then why the Acharya feel necessity to narrate the Chardi Vegavrodh? Actually, Chardi is happening between the Amashaya and Mukha. So acting Vayu is Udana and exchangeable entity is Prithvi, Jala Pradhan, Kleda Pradhan. But in Chardi Vegavrodh, not a single lakshana is related with Chardi. All the lakshanas are away from the Amashaya and Mukha. How it is possible? All the lakshanas like Kushta, Vyanga, Visarpa, et cetera. How? Actually, Chardi is a Koshta Shakhagat Vega. After eating pizza, burger, vada pav, you feel hyperacidity. And what is this? It is a dosha utkalesha. Dosha are eager to come out. But what we are doing at that situation, we are giving Rantac, Omez, Gelusil or Eno and so on. So we are actually suppressing this dosha utkalesha. So we are doing the passive suppression of Chardi. So according to Pascal, the pressure exerted is redistributed to everywhere equally. So Kleda Apachit Anna, Prithvi Jala Mahabhuta Pradhan entity which is present in the Amashaya, after that suppression, passive suppression, transfer to the Koshta. And we know that what is the important causative factor for the movement from Koshta to Shakha? As we learn in Charak Sutra twenty-eight, Shlok number thirty-two, Drutatvat Marutasya cha. So, Vayu is having the upward gati and I have suppressed it. And now this Vayu is having a tremendous speed. So it spreads Koshta material into the Shakha. That's why there is a Visarpa, Vyanga, Shotha, et cetera. Such a kind of lakshanas are produced due to the Chardi Vegavrodh. There is acidity, you take antacid and there is a urticaria. Therefore, Amlapitta and the Sheetapitta Adhyaya described consequent, consequently by the Madhav Nidana, just after the Kushta Nidana. So, Kandu is a Shakhagat Rullas and Koshtagat Kandu is a Rullas. So, the Kandu and the Rullas are not different things. One is at Koshta and other at the Shakha. So, there is only the Sthanantargatatva. Okay.
इसी कारण ये जो लक्षण है छर्दी वेगावरोध में, ये कोष्ठगत दोषों का शाखागत होने का प्रवास है। कोष्ठगत दोष शाखागत होने के कारण इन इन लक्षणों की निर्मित यहाँ पे होती है। हा? हमको मालूम है कि वमन अयोग का एक इम्पोर्टेंट लक्षण कोट है। अब इसकी चिकित्सा क्या है उन्होंने बताई है, तो ये ध्यान में रखते हुए ये लक्षण अगर आप देखेंगे तो उसकी संगति, उसका रैशनल आपको समझ में आएगा। जो उन्होंने कहा है कुष्ठरुल्लास विसर्प छर्दी निग्रजागताः, और चिकित्सा भुक्त्वा प्रच्छर्दनम धूमो लंघनम रक्तमोक्षणम वृक्षान्नपानम व्यायामो विरेकाश्च अत्र शस्यते। देखिए, अगर दोष उत्क्लेशित है, आमाशयगत है, तो सद्य वमन ये चिकित्सा है। और अगर दोष शाखागत हुए हैं तो उन दो शाखागत दोषों को बाहर निकलने के लिए वहां पे मार्ग पैदा करना, उत्पन्न करना ये चिकित्सा है। तो शाखागत दोषों को बाहर निकलने का नजदीक का रूट जो है वो रक्तमोक्षण, शिरावेदन है। तो इसीलिए वहां पे रक्तमोक्षण ये चिकित्सा सिद्धांत वहां पे बताया है। वृक्ष अन्नपान उन्होंने कहा, क्योंकि पृथ्वी जल प्रधान क्लेद प्रधान एंटिटी जो है वो अब कोष्ठ से शाखा में पहुंची है और उसके विरुद्ध गुण का वृक्ष शोषण करने वाला आहार जैसे यव है, लाजा है, सत्तू है, तो उनका सेवन करना, जैसे वाग्भट जी ने कहा छर्दीषु लाजा अग्र्य है, तो ऐसा वृक्ष प्रधान शोषण करने वाला द्रव्य यहाँ पे उपयोगी है। व्यायाम, व्यायाम क्यों कहा? क्योंकि व्यायाम से कोष्ठ शाखा गति बढ़ती है। हा? इसी कारण ओरली अगर हम कोई ड्रग देते हैं, कंडुग्न ड्रग देते हैं और संतुलित मात्रा में अगर हम व्यायाम करते हैं तो वो ड्रग जल्दी से कोष्ठ से शाखा में पहुंचेगा। तो संतुलित मात्रा में दिया हुआ व्यायाम वो औषध के कार्यकारी तत्व को शाखागत पहुंचने में मदद करेगा। तो इसी प्रकार से उन्होंने चिकित्सा का वर्णन यहाँ पे किया है। आगे जो है श्लोक नंबर सोलह में वो शवथु वेगावरोध है। तो शवथु वेगावरोध की में क्या कौन से कौन से लक्षण उत्पन्न होते हैं? मन्यास्तंभा शिरशूलम अर्दित अर्धाव भेदको इंद्रियाणाम च दौर्बल्यम क्षवतु स्यात् विधारणात्। क्षवतु छींक आना, स्नीजिंग। फिर दिमाग में सवाल उत्पन्न होता है, आजकल कोई छींक रोकता है क्या? तो फिर ये क्षवतु वेगावरोध के प्रैक्टिकल यूटिलिटी क्या है?
आजकल देखा जाए तो कितना एयर पोल्यूशन है, लोग रास्ते पे ही छींकते हैं, थूकते हैं। हमारी जो एटमॉस्फेयर है उस एटमॉस्फेयर में, उस हवा में कितने सारे असात्म्य पार्टिकल हैं। वो नॉर्मली नाक के नज़रिए से, हमारे नॉस्ट्रिल से हमारे शरीर में जा रहे हैं और बाहर आ रहे हैं। ये प्रक्रिया नॉर्मली हो रही है और ये होते हुए भी हमको नॉर्मली सिंक नहीं आ रही, छींक नहीं आ रही, हमको नॉर्मली स्नीजिंग नहीं हो रहा। ऐसा क्यों? इतने सारे असात्म्य घटक शरीर में जाते हुए भी हमको अगर छींक नहीं आ रही है, जैसे कि नॉर्मली आनी चाहिए, अगर असात्म्य कोई भी मटेरियल शरीर में जाता है तो शरीर का फर्स्ट रिएक्शन क्या रहता है, उसको बाहर निकालो, वो छींक रहता है छींक के माध्यम से। लेकिन ऐसा अभी नहीं हो रहा, वो नहीं आ रही, इतना धूलिकण है, इतना एयर पोल्यूशन है, फिर भी ये क्षवतु का पैसिव अवरोध है। So this is the passive suppression of the Kshavatu. और जिस प्रकार से कालानुरूप ये एयर पॉल्यूशन बढ़ रहा है, उस हिसाब से मन्या प्रदेश में शूल, मन्या स्तंभ, इनका प्रमाण भी बढ़ रहा है। इंद्रिय दौर्बल्य का प्रमाण आज के जमाने में कितना है? नेत्र दौर्बल्य है, श्रवण दौर्बल्य है, ग्रास्पिंग दौर्बल्य है, एलर्जी का प्रमाण आजकल कितना बढ़ रहा है। इसी कारण ये एयर पोल्यूशन और अन्य असात्म्य घटकों के कारण जो पैसिव सेपरेशन क्षवतु का होता है, उसी कारण मन्या विकार, इंद्रिय दौर्बल्य, ये लक्षणों की निर्मित होती है। तो इस प्रकार से ये विचार मन में रखते हुए अगर हम ये श्लोक पढ़ेंगे तो उसको हमको क्लिनिकल यूटिलिटी पता चलेगी, क्योंकि हर एक शब्द को जो आचार्यों ने लिखा है उस पर असीम श्रद्धा रखते हुए उस शब्द को हमको, उस डब्ल्यू को फ्रॉम this word हमको वर्ड तक लेने जाना है, उस डब्ल्यू तक लेते जाना है। So we have to connect this W from this word to the W in our word. ये कनेक्शन जब तक इस्टेब्लिश हम नहीं कर पाएंगे तब तक हम इसकी क्लिनिकल यूटिलिटी जो है वो इस्टेब्लिश नहीं कर पाएंगे। तो ये क्वाइट इम्पोर्टेंट है, ये क्वाइट सोचने की चीज है कि ये शबतु वेगारो वेगावरोध, ये शुक्र वेगावरोध, ये छर्दी वेगावरोध, इसके जो लक्षण दिए हैं इसकी प्रैक्टिकल यूटिलिटी के बारे में हम किस प्रकार से सोचें, इसके क्लिनिकल यूटिलिटी के बारे में हम किस प्रकार से सोचें। तो अब इसकी चिकित्सा जो है वो श्लोक नंबर सत्रह में उन्होंने बताई है। तत्र ऊर्ध्वजत्रुके अभ्यंगः स्वेदो धूमः स नावनः हितं वातग्नम आद्यम च घृतं च उत्तरभक्तिकम। देखो, ये जो एयर पोल्यूशन और अन्य असात्मिक घटके घटकों के कारण होने वाले मन्या विकार और इंद्रिय दौर्बल्य है, इनकी चिकित्सा शोधन नस्य है। प्रतिदिन शोधन नस्य देना है। जो नेजल ट्रैक है उस नेजल ट्रैक को अच्छा रखने के लिए शोधन नस्य करना जरूरी है। आजकल भी जो कोरोना वायरस फैल रहा है तो उसकी अगर प्रिवेंशन करने है तो उस प्रिवेंशन करने के लिए हमारा जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक है उसका उसकी व्याधि क्षमत्व, उसकी लोकल इम्यूनिटी अच्छे रखने के लिए प्रतिदिन प्रतिमर्श नस्य करना एक इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है। नस्य के साथ धूमपान भी आप कर सकते हो। तो प्रतिदिन शोधन नस्य ये इस प्रकार की चिकित्सा है। इसी कारण मन्याशूल में हम नस्य करते हैं, इंद्रियाणाम दौर्बल्य में हम नस्य करते हैं। तो जो प्राणवायु का जो क्षेत्र है, उस क्षेत्र की बाधा होने के कारण ऊर्ध्वजत्रुगत शीर प्रदेश में अभ्यंग, स्वेद, धूम इस प्रकार की चिकित्सा उन्होंने कहा है, कही है। और क्या कहा है उन्होंने? औक्तर भक्तिकम घृतम, भोजनोत्तर घृतपान उन्होंने करने को कहा है। तो ये टिपिकल है। जैसा मूत्रवेग अवरोध में उन्होंने अवपीड़ घृतपान कहा था, उसी प्रकार क्षवतु वेग अवरोध में उन्होंने उत्तर भक्तिकम घृतपान कहा। ऐसा विशिष्ट उपक्रम उन्होंने दिया है। और जहां पे वो ऐसा विशिष्ट उपक्रम देते हैं तो वो थोड़ा सा चिंतनीय विषय है, वो थोड़ा ध्यान में रखने की बात है। मन्यास्तंभ का पेशेंट आपके पास आता है, इंद्रिय दौर्बल्य का पेशेंट आपके पास आता है, मेरे चश्मे का नंबर बढ़ रहा है ऐसा रुग्ण कहता है, श्रवण दौर्बल्य का पेशेंट रहता है, तो घृतपान औक्तर भक्तिकम, अगर आपको लगा कि वो ज़्यादा पोल्यूटेड एयर में रहता है, पोल्यूटेड वातावरण में रहता है और एयर पोल्यूशन साथ में घटक उसके शरीर में जाना, ये भी एक इम्पोर्टेंट हेतु है। तो उस अवस्था में औक्तर भक्तिकम घृतपान करना इम्पोर्टेंट है। देखिए, चरक चिकित्सा स्थान का जो अट्ठाईस अध्याय है वातव्याधि चिकित्सीय अध्याय, तो उस वातव्याधि चिकित्सीय अध्याय में अगर आपके पास है तो आप निकाल के देख सकते हैं। चरक चिकित्सा सन अध्याय अट्ठाईस, श्लोक नंबर अट्ठानवे, पेज नंबर छह सौ इक्कीस। बाहु शीर्षगते नस्यम पानम च उत्तर भक्तिकम। तो वहां पे भी उन्होंने बाहु शीर्षगते वाते, बाहु शीर्षगत वात जो है, तो वहां पे उन्होंने नस्य और औक्तर भक्ति घृतपान करने को कहा है। तो इस प्रकार से जहां पे ऐसा टिपिकल आदेश है तो वहां पे चिंतन करने का विषय है, वहां पे सोचने की बात है। तो यहाँ पे उन्होंने शवतु वेगावरोध की चिकित्सा का वर्णन किया है। आगे श्लोक नंबर अठारह में उद्गार वेगावरोध की चिकित्सा का उन्होंने वर्णन किया है। उद्गार निग्रह तत्र हिक्का श्वासो अरुचि कंपो विबंधो हृदयो रसा उरसो हो उद्गार निग्रह तत्र हिक्कायाम तुल्यम औषधम। हिक्का वेगावरोध से सॉरी उद्गार वेगावरोध से वहां पे हिक्का श्वास अरुचि, अगर उद्गार का वेग का अवरोध होता है तो उदान का जो क्षेत्र है तो उदान के क्षेत्र में बाधा होती है। तो उदान वायु का प्रकोप होने के कारण वहां पे हिक्का श्वास कंप विबंध हृदयो उरसो विबंधाः, हृदय विबंध हृदय में जकड़ाहट जैसा या फिर उर प्रदेश में जकड़ाहट जैसा, क्योंकि वह उदान का क्षेत्र है, तो इस प्रकार से लक्षण उत्पन्न होंगे। और उसकी चिकित्सा हिक्कायाम तुल्यम औषधम। तो हिक्का की जिस प्रकार से आप चिकित्सा करते हो, उदान की चिकित्सा आप जिस प्रकार से करते हो, उदान वायु के अनुलोमित की आप चिकित्सा जिस प्रकार से करते हो, उस प्रकार की चिकित्सा वहां पे करनी है। आगे श्लोक नंबर उन्नीस में जृंबा वेगावरोध का वर्णन है। विनाम आक्षेप संकोचः सुप्ति कंपः प्रवेपनम जृंबाया निग्रह तत्र सर्वं वातघ्नम औषधम। देखिए, हमने पिछले कुछ लेक्चर में पढ़ा था कि जृंबा और विनाम ये दोनों लक्षण साथ साथ में आते हैं। जहां जहां विनाम है वहां वहां मोस्टली जृंबा श्लोक में रहता ही है। तो इस प्रकार से जृंबा वेगावरोध होगा तो विनाम होगा। सर्वदेहिक वात प्रकोप, जृंबा है लक्षण व्यान वायु का कर्म है ऐसा अगर हम सोचते हैं तो व्यान सर्वदेहिक व्यान प्रकोप होने के कारण वहां पे विनाम, आक्षेप, संकोच, कंप प्रवेपनम। हालांकि ये लक्षण एक बार वेगावरोध करने से नहीं होगा, अगर उसका नित्य आचरण रुग्ण कर रहा है तो उसी कारण ये लक्षणों की निर्मित हो सकती है। तो उसकी चिकित्सा उन्होंने कही है।
कि का शुद्ध वेग नहीं, कार्श दौर्बल्यम जुम्बाया निग्रह तत्र सर्वम वातग्नम औषधम। तो वहाँ पे सब वातग्न चिकित्सा, सब अभ्यंग है, स्वेदन है, तो इस प्रकार की वातग्न चिकित्सा जृंभा वेगावरोध में करनी है। तो इसका मतलब है कि जृंभा वेगावरोध से जो होने वाला सर्वदैहिक वात प्रकोप है उसकी चिकित्सा आपको करनी है। आगे श्लोक नंबर ट्वेंटी में क्षुधा वेगावरोध का वर्णन उन्होंने कहा किया है और ये प्रैक्टिकली इंपॉर्टेंट है। क्षुधा वेगावरोध होता है, रुग्ण में विषमाशन या या प्रतीत काल भोजन इस प्रकार का लक्षण मिलता है। काम के कारण या और किसी कारण जब अग्नि संदूषण होता है तो उस कारण रुग्ण आहार का सेवन नहीं करता और वो काल प्रतीत होने के बाद, वो काल व्यतीत होने के बाद रुग्ण आहार का सेवन करता है। ये इम्पोर्टेंट हेतु है, हा? क्योंकि उन्होंने आचार्यों ने जो ग्रहणी चिकित्सा अध्याय है उसमें कहा है ना भोजने न कायाग्नि दीप्यते नाति भोजनात्। तो जब जब अग्नि संदूषण होता है तब उस अग्नि को समिधा स्वरूप आहार की योजना करना यह आवश्यक है। वो अगर हम नहीं करते हैं तो उससे ग्रहणी दृष्टि अग्नि दृष्टि होना तो अवश्यम भावी है। तो ये क्षुधावेग अवरोध प्रैक्टिकली दिखता है, प्रैक्टिकली रुग्ण में आजकल वो हेतु रहता है। तो ये क्षुधावेग अवरोध से किस किस प्रकार के लक्षण उत्पन्न होंगे? तो कार्श दौर्बल्य वैवर्ण्यम अंगमर्दो अरुचि भ्रमः क्षुद्वेग निग्रह तत्र। सुश्रुत उत्तर तंत्र में क्षुधा वेगावरोध के कारण कृशता च दृष्टे है, ऐसा टिपिकल लक्षण कहा है। अन्नवह स्रोतस का डायरेक्टली संबंध नेत्र से है। विरुद्ध अन्न ज्यादा आप सेवन करते हो तो वो नेत्र को बाधा करता है, ऐसा भी एक रेफरेंस है। सुश्रुत शारीर स्थान को जो नौवां अध्याय है उसमें श्लोक नंबर बारह है, अगर आप पढ़ते हो तो उसमें अन्नवह स्रोतो विद्ध लक्षणों का वर्णन है और उस अन्नवह स्रोतो विद्ध लक्षणों में आंध्य ये लक्षण टिपिकली उन्होंने कहा है। अन्नवह स्रोतो अगर विद्ध होता है तो आंध्य लक्षण उत्पन्न होता है। क्षुधा वेगावरोध के कारण सुश्रुत ने कहा कृशता च दृष्टे है। और सुश्रुत जी ने ही उत्तर तंत्र चालीस में जो अतिसार अध्याय है उस अतिसार चिकित्सा अध्याय में शोकज अतिसार का जो वर्णन है उस शोकज अतिसार के वर्णन में कहा कि शोकज अतिसार में नेत्रस्थित जो बाष्प है, उष्मा है, वो कोष्ठ में जाके सरक्त पुरुष का प्रवर्तन करता है। तो इसी प्रकार और एक बार नेत्र का और अन्नवह स्रोतस का संबंध एस्टैब्लिश होता है।
तो अगर नेत्रस्थ कोई व्याधि है, अन्नवह स्रोतस उसमें हैम्पर होगा, या फिर अन्नवह स्रोतस हैम्पर हो गया तो उसका रिफ्लेक्शन नेत्र में हो सकता है। इसी प्रकार चरक जी ने भी चरक सूत्र जो छब्बीस अध्याय है, अत्रेय भद्रकापीय अध्याय, उस अत्रेय भद्रकापीय अध्याय में जो विरुद्धाहार सेवन से उत्पन्न होने वाले दोष है, उन दोषों का वर्णन अध्याय के खत्म होते होते आखिर में किया है। पेज नंबर एक सौ इक्यावन, चरक सूत्र छब्बीस, श्लोक नंबर एक सौ दो। तो विरुद्ध आहार सेवन से जो दोष उत्पन्न होते हैं, व्याधि उत्पन्न होते हैं, उनका वर्णन उन्होंने इस श्लोक में किया है। उसमें सबसे पहले क्या है? शांढ्य आंध्य विसर्पदकोदराणाम। आंध्य है, विरुद्ध आहार सेवन से आंध्य उत्पन्न होता है। या आंध्य का मतलब ब्लाइंडनेस ऐसा नहीं है, विजन इंपेयरमेंट, या फिर आप कह सकते हो कि मायोपिया जो है वो मायोपिया, चश्मे का नंबर बढ़ना, ये भी उसमें अंतर्भूत होता है। रेटिनल डिटैचमेंट, ये भी उसमें अंतर्भूत होता है। या अन्य किसी प्रकार के नेत्र की व्याधि जो दृष्टि हैम्पर करती है, वो सभी प्रकार की व्याधियों का समावेश अंधे में होता है और ये विरुद्ध आहार सेवन से उत्पन्न होता है। तो इसी प्रकार जानने की बात है कि क्षुधा या फिर अन्नवह स्रोतस या फिर अग्नि has a direct relationship with नेत्र। तो जब जब अन्नवह स्रोतस का व्याधि होगी या फिर क्षुधा वेग का अवरोध होगा तो उसी कारण ये ये लक्षणों की निर्मित होगी। और क्षुधा वेग के कारण जो अन्य लक्षण है, कार्श्य, दौर्बल्य, वैवर्ण्य, वो तो उत्पन्न होने ही है, वो तो हो गए ही। और इसकी चिकित्सा में उन्होंने कहा स्निग्ध उष्ण लघु भोजनम। अभी उसके आगे उन्होंने जो है वो तृष्णा वेग अवरोध का वर्णन उन्होंने किया श्लोक नंबर इक्कीस में। कंठ अस्य शोषो बाधिर्यं श्रमाः साधो हृदि व्यथाः पिपासा निग्रह तत्र शीतं तर्पणमिष्यते। देखिए, अभी तृष्णा वेग का अवरोध करेंगे तो कंठास्य शोष ये लक्षण उत्पन्न होगा, वो तो लॉजिकल है। लेकिन यहाँ पे एक टिपिकल लक्षण उन्होंने दिया है, तृष्णा वेग निग्रहण से बाधिर्य, ये लक्षण उन्होंने कहा है।
सुश्रुत ने श्रुति हानि ऐसा शब्द लिखा है। तो ये अनएक्सप्लेनेबल है कि तृष्णा वेग का अवरोध करने से बाधिर्य ये लक्षण क्यों उत्पन्न होगा। These are some strange unexplained symptoms. तो ये थोड़े सोचेंगे तो ये थोड़े रैशनल जिसका हम नहीं बता सकते ऐसी कोई चीज़ें हैं कि क्षुधा तृष्णा वेग अवरोध रुग्ण करता है और श्रुति हानि दौर्बल्य ये लक्षण उत्पन्न होगा। तो ऐसे जो थोड़े से हटके या प्रभावजन्य लक्षण है तो वो थोड़े से ध्यान में रखने हैं। जैसे पादाभ्यंग के कारण दृष्टि प्रसादन होता है, ऐसा वर्णन है। वो कैसे होता है वो हम नहीं जानते, उसका लॉजिक क्या है वो हम दोष गुण रस महाभूत मैट्रिक्स में वो लॉजिक हम नहीं बैठा सकते। तो इसी प्रकार ऐसे जो टिपिकल लक्षण जो है, जो दोष गुण रस महाभूत में हम संबंध में हम नहीं स्टैब्लिश कर सकते, तो ऐसे टिपिकल लक्षणों को ध्यान में रखना है। जैसे यहाँ पे कहा कि तृष्णा वेग अवरोध से बाधिर्य लक्षण उत्पन्न होता है। तो इसकी चिकित्सा में उन्होंने शीतम तर्पणम इष्यते, तो ऐसी चिकित्सा उन्होंने कहा। अभी जो ग्रीष्म ऋतु है उसमें हम यही कहते हैं शीतम तर्पणम। अभी आगे श्लोक नंबर बाईस में बाष्प या फिर अश्रुवेग निग्रह की चिकित्सा उन्होंने दी है। प्रतिश्यायो अक्षिरोगस्य हृद्रोग अरुचि भ्रमाः बाष्प निग्रहणा तत्र स्वप्नो मद्यम प्रिया कथा। Thing is that how one can nigraha the bashpa or the ashru? Again the question arises, what is the clinical utility of the ashru nigraha and the bashpa nigraha? How I can, what we can say, the utilize this shloka of the ashru veg nigraha into our practice. Generally, अश्रु जो है वो दो कंडीशन में आते हैं। पहली कंडीशन जिसको हम कहते हैं आनंदाश्रु आना। मनुष्य लगभग या मोस्टली आनंदाश्रु को नहीं रोकता। कोई व्यक्ति को अगर आनंद हो रहा है तो उसके आंखों से वो झलकता है, वो कहने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, अरे इस व्यक्ति को आनंद हुआ है और ये अश्रु जो है वो आनंद अश्रु है।
लेकिन दूसरा जो प्रकार है, शोक के समय या दुख के समय जो होने वाला अश्रुस्राव है, मनुष्य मोस्टली ये जो निगेटिव शोक के कारण, दुख के कारण होने वाला अश्रुस्राव है या अश्रु है, बाष्प है, वो रोकने का प्रयत्न करता है। Nowadays we are stressed, we are frustrated, depressed, and we are wandering here and there for peace, mental peace. इसी कारण हम इधर उधर देखेंगे तो बहुत सारे महाराज, बहुत सारे बुआ लोग, बहुत सारे आध्यात्मिक लोग, उनके मठ, उनके बड़े बड़े आश्रम हम देखेंगे। Why? Because the society need a peace. और हमारे जो निगेटिव भावनाएं हैं उनको आउटलेट नहीं मिल रहा है। अश्रुवेग अवरोध से प्रतिश्याय, अक्षिरोग, भ्रम, ये फिजिकल व्याधियां उत्पन्न होंगी, लेकिन ये निगेटिव भावनाओं के कारण, कंटिन्यूअस निगेटिव भावनाओं के कारण सत्वहनन होके रुद्रोग भी हो सकता है। इसलिए उन्होंने कहा प्रतिश्याय अक्षिरोगस्य रुद्रोगः, रुद्रोग भी हो सकता है। So one of the important reason of the Rudroga is not giving outlet of this negative emotion, suppressing this negative emotion. क्यों? क्योंकि सत्व का जो अधिष्ठान है वो हृदय है। हमको मालूम है, अगर आपके पास चरक शारीर स्थान है तो चरक शारीर स्थान का सातवां अध्याय, उसमें श्लोक number eight, page number three three seven, हृदयम चेतना अधिष्ठानम एकम, चेतने का अधिष्ठान हृदय ही है। हा? तो इसी कारण सत्व का जो हनन होगा तो उसका इम्प्लीकेशन, उसका रैमिफिकेशन हृदय पे होना ही है। चरक सिद्धिस्थान का जो छठा अध्याय है, चरक सिद्धिस्थान का जो नाइन्थ अध्याय है, उस नाइन्थ अध्याय में श्लोक नंबर जो है वो four, page number seven one six, तत्र हृदये दशधमन्याः प्राणापानो मनोबुद्धि चेतना महाभूतानि च नाभ्याम अमरा इव प्रतिष्ठितानि। So it is all sattva, mana, buddhi is all that all connected with the hrudaya, nabhyam amaram iva.
So that's why due to these continuous negative emotions, whenever the sattva is going to be hampered, and as this sattva is connected with the hrudaya, the ultimately the end result is rudroga. तो ये भी थोड़ी जानने की बात है, सोचने की बात है कि हृद्रोग का प्रिवेलेंस किस सत्व में हो रहा है। मोस्टली जो अवर सत्व और मध्यम सत्व है उनमें हृद्रोग का प्रिवेलेंस, हाइपरटेंशन का प्रिवेलेंस और अन्य प्रकार के हृद्रोग की बाधा होने की संभावनाएं ज़्यादा बढ़ती है। केवल हृद्रोग एज ए स्ट्रक्चर, हृदय एज ए अवयव की चिकित्सा करना, हाइपरटेंशन की चिकित्सा करते समय कोई एंटी हाइपरटेंसिव केवल एक पिल देना, ये कंप्लीट चिकित्सा नहीं होगी, क्योंकि वो हृद्रोग किस कारण से उत्पन्न हुआ है उस कारण की आप जब तक चिकित्सा नहीं करोगे तब तक वो त्यागात विषम हेतु नाम, ये जब तक आप नहीं करोगे तब तक वो हृद्रोग कैसे ठीक होगा। हुँ? तो इसी कारण जैसे ये बाष्पवेग निग्रहण से, अश्रुवेग निग्रहण से हृद्रोग की उत्पन्न होती है, उसी प्रकार इस वेगावरोध से सार्वदेहिक वात प्रकोप होके अन्य प्रकार के भी लक्षण और व्याधियों की निर्मित हो सकती है। और उसकी चिकित्सा उन्होंने कहा क्या कही है, तो बाष्प निग्रहणा तत्र स्वप्नो मध्यम प्रिया कथाः। स्वप्न, अश्रुवेग निग्रहण की चिकित्सा स्वप्न। आजकल ट्रैंकुलाइजर सीडेटिव देते हैं, वो क्या है? वो स्वप्न ही है। मद्य, मद्य ये भी सीडेटिव है, लेकिन उसकी इंपॉर्टेंट सबसे चिकित्सा क्या है, जो आखिर के दो वर्ड है, प्रिया कथा, ये है। प्रिय व्यक्ति ने पेशेंट के साथ वार्तालाप करना, ये आज की नीड है। ये धी धैर्य आत्मादि विज्ञान देने की जरूरत है। मैं आपके साथ हूं, ऐसा विश्वास रुग्ण को देने की जरूरत है। अगर आप पित्तज दोषों का उपक्रम पढ़ेंगे तो उसमें वाग्भट जी ने कहा अयंत्रणम सुखम मित्रम, ऐसा पित्त दोष की चिकित्सा उपक्रम है। उसमें एक आता है अयंत्रणम सुखम मित्रम, निष्कपट मैत्री होना, सेल्फिशनेस फ्रेंडशिप, ये आज की नीड है, ये आज की क्या कहते हैं उसको, क्लैरियन कॉल है, अयंत्रणम सुखम मित्रम। तो इस कारण वाग्भट जी ने वाग्भट सूत्र थर्टीन श्लोक नंबर सेवन में एक बहुत अच्छा शब्द यूज किया है, कल्याण मित्र। हम सबको एक कल्याण मित्र की जरूरत है जो हमें सदैव हमारा हितैषी है, और वो जो मैत्री है, वो फ्रेंडशिप है, वो प्रोफेशनल ना हो, केवल फायदे पे डिपेंड ना हो, तो जिसके साथ हम हमारे सब इमोशन शेयर कर सके। और हमारे पॉजिटिव चीज़ें तो ठीक है, लेकिन निगेटिव जो इमोशंस है वो निगेटिव इमोशन को आउटलेट देने का कोई तो एक नज़रिया होना चाहिए। वो आपका लाइफ पार्टनर हो, वो आपका फैमिली कोई मेंबर हो, या कोई भी आपका फ्रेंड हो। अगर ऐसी अवस्था अगर रुकने के पास नहीं है तो वैद्य उसका कल्याण मित्र होना चाहिए। ये अपेक्षा है आज की, क्योंकि हमारी फैमिली जो है, फैमिली में अगर तीन चार मेंबर है, आजकल तो यूनिक फैमिली या फिर कोर फैमिली यही रहती है। जॉइंट फैमिली का तो विषय अभी बड़े बड़े शहरों से तो विलुप्त हो गया है। तो ये जो कोर फैमिली रहती है उसमें जो तीन चार मेंबर रहते हैं उसमें भी एक दूसरे के साथ संवाद अभी कम हो रहा है। माता पिता का बेटे के साथ संवाद या फिर माता पिता का आपस में संवाद, ये भी कम होते जा रहा है। तो इस अवस्था में अगर रुग्ण आपके पास आता है, वो बेटा हो या फिर माता पिता में कोई एक हो, वो रुद्रोग का हो सकता है, अन्य किसी चीज का हो सकता है, सार्वदेहिक वात प्रकोप के कारण आया हुआ, तो उसको उस अवस्था में अगर प्रियाः कथाः, तो उसको अगर वो आउटलेट निगेटिव इमोशन देने वाला कोई नहीं है, तो वो आउटलेट देना वैद्य का काम है, वैद्य का कर्तव्य है। ये केवल सोसाइटी की नीड है इसलिए नहीं, उस अवस्था की वो चिकित्सा भी है। जब तक वो निगेटिव आउटलेट नहीं मिलेगा, निगेटिव इमोशन को वो आउटलेट नहीं मिलेगा, तब तक उसकी उस लक्षणों की, उस व्याधि की चिकित्सा भी नहीं होगी। तो इसी कारण कंसल्टेशन करना ये बहुत इम्पोर्टेंट है, पेशेंट के साथ काउंसलिंग करना ये बहुत इम्पोर्टेंट है। केवल रुग्ण आया, हमने एग्जामिन की और चार दवाई दी और दस मिनट में रुग्ण चला गया, ये अप्रोच ज़्यादा हितैषी नहीं है। शायद फर्स्ट, क्या कह सकते हैं आप, फर्स्ट फॉलोअप के लिए आप ऐसा कर सकते हो, कुछ दवाई दे के आप रुग्ण को सात दिन के बाद, दस दिन के बाद आने को कह सकते हो। लेकिन अगर सात दस दिन के बाद भी रुग्ण आपकी दवाई लेते हुए भी उसको अगर उपशय नहीं मिल रहा है, तो थोड़ा सा और रुग्ण में टाइम इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। तो वो टाइम इन्वेस्ट जब तक वैद्य नहीं करेगा, तब तक ये हेतुएं एक्सट्रैक्ट नहीं करेंगे, तब तक ये लक्षणों की या फिर ये व्याधि की संप्राप्ति भंग पूरी तरीके से नहीं होगा। तो ये टाइम इन्वेस्ट करना वैद्य ने रुग्ण में अपने, ये बहुत ज़रूरी है।
तो इसी प्रकार या अश्रु वेगावरोध से स्वप्नो मध्यम प्रिया कथा, इस प्रकार की चिकित्सा उन्होंने कही है। आगे निद्रा वेग वेगावरोध का वर्णन उन्होंने श्लोक नंबर तेईस में किया है। जृंभांगमर्दतंद्रा च शिरोरोगो अक्षि गौरवम निद्रा विधारणा तत्र स्वप्नाः संवाहनानि च। आजकल भी ये भी प्रैक्टिकल देखा जा रहा है। हमको मालूम है कि आहार, निद्रा, ब्रह्मचर्य ये शरीर के तीन उपस्तंभ है। तो उसमें से अगर निद्रा का पैटर्न अगर चेंज हो रहा है, लाइफस्टाइल चेंज हो रही है, रुग्ण देर रात तक जग रहा है, सुबह में बहुत देर से उठ रहा है, या फिर रुग्ण गलत समय पे निद्रा ले रहा है, दो, दोपहर में दिन में सो रहा है ग्रीष्म ऋतु छोड़ छोड़ के, या फिर बहुत ही कम रुग्ण निद्रा ले रहा है, या कोई कोई अवस्था ऐसी रहती है, कोई कोई प्रोफेशन ऐसे रहता है जिसमें नाइट शिफ्ट्स रहती है, तो सप्ताह में तीन चार दिन अगर रुग्ण पूरी रात में निसर्ग के स्वभाव के विपरीत अगर जग रहा है तो उसका रिफ्लेक्शन उसके शरीर पे होगा ही। तो इन सब भावों का वर्णन, इन सब भावों का विचार हमको निद्रावेग अवरोध करते समय, उन लक्षणों का अध्ययन करते समय करना है। तो ये निद्रा वेग अवरोध हमको प्रैक्टिकली दिखता है और ये सम्यक निद्रा न होने के कारण जो सर्वदैहिक वात प्रकोप होता है, वात पित्त दोनों दोष बढ़ते हैं, उनके कारण जुम्बा, अंगमर्द, तंद्राच, शिरोरोग, अक्षि गौरवम इस प्रकार के लक्षण मिलते हैं। और उसकी चिकित्सा करने में स्वप्न संवाहनानि च, उसको जो इनफ स्लीप देना और संवाहन करना, ये इम्पोर्टेंट चिकित्सा उन्होंने कही है। तो लक्षण रुग्ण दूसरा प्रकार के लेके आएगा, अक्षिशूल करके आएगा या फिर शिरोरोग करके आएगा, शिरशूल करके आएगा, लेकिन उसका हेतु क्या है? केवल शिरशूल करके आया और उसको मैं शुंठी चूर्ण का लेप दिया, लेकिन अगर हेतु निद्रा विदारण है तो उसमें अच्छे प्रकार से रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो ये जानने की, सोचने की बात है। इसका इसका सबसे बड़ा ये क्लिनिकल यूटिलिटी क्या है, वैद्य को अच्छे प्रकार से हेतु निकालने आना चाहिए। ये इम्पोर्टेंट फर्स्ट स्टेप है। हम जब स्टूडेंट होते हैं तो हमारा पूरा ध्यान किस प्रकार पे रहता है, चिकित्सा कल्प कौन सा दे, शिरशूल आया तो कौन सी चिकित्सा दो, गृहिणी का पेशेंट आया कौन सी चिकित्सा दो, उदर का रुग्ण आया तो कौन सी चिकित्सा दो। चिकित्सा देना ये अलग बात है, या ये कहें कि ये एक प्रकार से रिलेटिवली सिंपल चीज़ है। बहुत मुश्किल चीज़ कौन सी है? वो संप्राप्ति का ज्ञान होना, वो हेतु कौन से है और इन हेतुओं से कौन सा दोष पड़ा है ये जानना, ये थोड़ी बुद्धि की चीज़ है। और हम इस एस्पेक्ट पे, इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट पे ही ध्यान कम देते हैं, हम ज़्यादा ध्यान कल्प पे देते हैं। हाँ, तो आचार्यों ने कहा है न योगेर एव केवलम, योगज्ञ हमको नहीं बनना है, हमको आयुर्वेद तज्ञ बनना है। तो अगर आयुर्वेद तज्ञ बनना है तो संप्राप्ति का ज्ञान होना परफेक्टली ये जरूरी है। तो इसी कारण हेतु कौन से है रुग्ण के, ये जानना इंपॉर्टेंट चीज है। तो ये सोचो, अपने आप सोचो कि मेरे पास अगर रुग्ण आता है तो मैं उसको कौन से कौन से क्वेश्चन पूछूं जिसके कारण वो मुझको आहार के कुछ हेतु बता सके, उसके विहार के कुछ हेतु बता सके। तो इसको इम्प्रोवाइज करते जाना है। तो हर बार आपको अलग अलग प्रकार के हेतु, एक बीस क्वेश्चन या फिर तीस चालीस क्वेश्चन आपके दिमाग में या फिर आपके प्रोफार्मा में रेडी होनी चाहिए, केस टेकिंग प्रोफार्मा में, जो आप आपके रुग्णों में पूछते पूछते जाएंगे और आपका जो हिस्ट्री टेकिंग जो है वो ज़्यादा अपडेट होता जाएगा। तो आगे जो श्लोक नंबर चौबीस है उसमें श्रमश्वास अवरोध का वर्णन उन्होंने किया है। गुल्म रुद्रोग सम्मोहा श्रम निश्वास धारणात् जायन्ते तत्र विश्रामो वातघ्नस्य क्रियाहितः। ये श्रमश्वास अवरोध ये भी इम्पोर्टेंट कंसेप्ट है। हमारे शारीरिक मर्यादा से परे उसके आगे जाके अगर हम काम करते हैं अयथाबल आरंभ, तो श्रमश्वास निर्माण होता है। इसी कारण इसी समय रिलैक्स होने की जरूरत है, विश्राम। और अगर ये विश्राम या फिर विश्रांति अगर हम नहीं लेते हैं तो तीन सबसे बड़े व्याधियों का वर्णन उन्होंने किया है, गुल्म रुद्रोग सम्मोह। पिछले जमाने में जीवन इतना स्ट्रेसफुल नहीं था। आज का जीवन जो है, हम आज का जीवन जो हम जब जी रहे हैं वो रैट रेस हो गया है। हमारे आज की life speedful, stressful, cut throat competition की ईरा बन गई है। तो श्रमश्वास is related to the physical, social, emotional, financial life. हम नीड से लेकर ग्रीड तक पहुंच चुके हैं। तो हमारी महत्वाकांक्षाएं, हमारी अपेक्षाएं बहुत बढ़ चुकी है और वो अपेक्षाएं और महत्वाकांक्षाएं पूरी करने के लिए हमारी बौद्धिक कैपेसिटी, हमारी आर्थिक कैपेसिटी, हमारी एकंदर सोशो इकोनॉमिक कंडीशन, ये सब उसका विचार न करते हुए भी हम दौड़ रहे हैं।
और ये दौड़ने के कारण वो जो रिलैक्सेशन है शरीर का और मन का, ये भूलने के कारण गुल्म रुद्रोग सम्मोहा, ऐसे तीन इंपॉर्टेंट व्याधियों का निर्माण यहाँ पे होता है। तो ये प्रैक्टिकली हम देखते हैं। तो इस श्रमश्वास वेग का अवरोध का भी चिंतन करना ज़्यादा जरूरी है। तो इसी प्रकार चरकोक्त जो वेग विधारण है, वेग विधारण से उत्पन्न वाले लक्षण है, उनका वर्णन यहाँ पे है। तो आगे अनुक्त वेग का भी विचार करना जरूरी है। ये तो वेग शास्त्रकारों ने बताए, लेकिन आज के जमाने में हमारे रुग्ण किस किस वेग का विधारण करते हैं, कोई अनुक्त वेग कौन से कौन से हैं जिसका रुग्ण विधारण करता है, उसके बारे में भी हम सोच सकते हैं। आजकल हम या फिर हमारे रुग्ण जो मेट्रो सिटी में ज़्यादातर रहते हैं, वो स्वेदावरोध नित्य करते हैं। अभी इस स्वेद वेग अवरोध की लक्षणों की लक्षणों का उल्लेख शास्त्र में नहीं दिया है, संहिता में नहीं है। वो लक्षण है हमको अपडेट करनी चाहिए। कॉरपोरेट इंडस्ट्री में, I T industry में जो आदमी काम करता है वो दस बारह घंटे ए सी में काम करता है, ए सी में वो बैठता है, वो ए सी की गाड़ी यूज़ करता है, घर में भी उसके ए सी बेडरूम रहते हैं। तो नित्य अति ए सी वापर के उसका यूटिलाइजेशन करने के कारण जो शरीर की नॉर्मल फिजियोलॉजी को आवश्यक स्वेद प्रवर्तन है, स्वेद निर्मित होना नॉर्मल फिजियोलॉजी के लिए आवश्यक है नित्य मात्रा में, वो नहीं हो पाती और स्वेद वेग अवरोध होता है। स्वेद केवल मल नहीं है, वो मेद का डेरिवेटिव है। मेद का मूल रुक्क है, रुक्क का स्थान कटी प्रदेश है। आजकल lumbar problem, L five S one degeneration, इनके रुग्ण जास्त मात्रा में दिखते हैं। क्रोनिक रेनल फेल्यूर का भी प्रमाण ज्यादा मात्रा में दिखता है। तो इन सब का विचार हम इस कंडीशन में कर सकते हैं। स्वेदवह स्रोत दृष्टि के हेतु क्रोध शोक भय ऐसे हैं। तो इन स्वेद वेग स्वेद वेगावरोध के कारण मानसिक इरिटेबिलिटी भी बढ़ती है। ए सी के अति वापर के कारण स्वेद का उदावर्तन होता है और उसका परिणाम मानसिक इरिटेबिलिटी पे भी हो सकता है। और इसकी चिकित्सा क्या है फिर? इसकी चिकित्सा स्वेदन है। तो रुग्ण में अगर अति ए सी का वापर और उसके कारण स्वेदावरोध ये हेतु मिलता है तो चिकित्सा स्वेदन करनी है। तो यह हमारा अनुक्त वेग विचार है।
इसी प्रकार और एक इम्पोर्टेंट अनुक्त वेग है। पिछले ज़माने में महिलाएं जो मेंस्ट्रुअल पीरियड रहता था चार दिन का, पाँच दिन का, उसमें रेस्ट लेती थी, उसमें आइसोलेशन होता था, घर में भी वो एक कोने में अलग से रहती थी। लेकिन आजकल की भागदौड़ के ज़माने में वो विश्रांति नहीं लेती पाती, वो रेस्ट नहीं ले पाती, या फिर उनको पॉसिबल नहीं होता। और उसके साथ मेंस्ट्रुएशन प्रीपोन्ड या फिर पोस्टपोन करने की ड्रग कई बार रुग्ण लेता है। So can we add this रजोवेग in this वेग उदीरण list? Can we see the effects of this रजोवेग उदीरण और अवरोध? Yes. We are facing many patients of P C O D nowadays. There are many patients of breast cancer because of the overuse of O C Ps. So ये भी हमारे रुग्ण को, लेडी रुग्ण अगर आपके पास आता है तो वो O C P उसने लिया है क्या, उसने रजोवेग का अवरोध या उदीरण किया है क्या, तो ये भी इम्पोर्टेंट हिस्ट्री हो सकती है। तो इसी प्रकार ये जो वेग कंसेप्ट है, न वेगान धारणीय न अधारणीय वेगों का विचार, ये क्लिनिकली बहुत ही इम्पोर्टेंट कंसेप्ट है, क्योंकि ये शास्त्र में कहा है कि ये नित्य वेगा धारण जो रुग्ण करता है उस वो किस प्रकार के रहता है, वो सदातुर रहता है, उनकी इम्यूनिटी कम होती जाती है। So they are highly susceptible to the various kinds of infections. ये रुग्ण बार बार आपको अन्य अन्य लक्षण लेके आपके सामने आएगा, लेकिन उसका रूट जो है, उसका कारण जो है, वो अगर वेग धारण है तो वो उसको समझाना और वो हेतु त्याग करना इम्पोर्टेंट है। तो इसी प्रकार ये जो अध्याय है न वेगान धारणी अध्याय, उसका थोड़े अल्प मात्रा में या कहे या फिर कि शॉर्टली उसका चिंतन करने की हमने यहाँ पे कोशिश की।